ओके, अब साथ में रिकॉर्ड भी होता रहेगा, तो जो स्टूडेंट बाई चांस हो सकता है ये वीडियो है हमारी ऐप पर अपलोड ना हो पाए, क्योंकि अभी तीन तीन ग्रुप्स में ये वीडियो चल रही है, तो हो सकता है दिक्कत आ जाए, इस वजह से रिकॉर्डिंग पे लगा दिया, तो बाद में इस वीडियो को स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो बस एक सेकंड में हम यहाँ पर दोबारा समझा देते हैं क्योंकि रिकॉर्डिंग स्टार्ट नहीं हुई थी। तो देखिए geography को हमने यहाँ पर तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। एक यहाँ पर भौतिक भूगोल देखने को मिलेगा और साथ में यहाँ पर पर्यावरण और आर्थिक सामाजिक मुद्दे हैं। इसके साथ में हम दूसरी ब्रांच को देखेंगे और साथ में आप लोग भारत का प्रादेशिक अध्ययन या फिर भारत के भूगोल के नाम से इसको जानते होंगे, उस चीज को देखेंगे। ओके, तो देखिए भौतिक भूगोल के अंतर्गत यहाँ पर हम लोग देखेंगे जलवायु विज्ञान, समुद्र विज्ञान और भू आकृति विज्ञान है, और इन सभी चीजों को हम मैपिंग के रूप में, डायग्राम्स के रूप में, फ्लो चार्ट के रूप में और जो ग्राफ्स होते हैं उसके रूप में यहाँ पर हम लोग देखेंगे। अभी हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं जलवायु विज्ञान को। ओके, तो चलिए हम लोग देखते हैं जलवायु विज्ञान को, और यहाँ से हमारा जो मेन टॉपिक है वो स्टार्ट होता है। तो देखिए आपको यहाँ पर हेडिंग डालनी है जलवायु विज्ञान, लेकिन जलवायु विज्ञान है इसको स्टार्ट करने से पहले कुछ आपको एक बेसिक इंफॉर्मेशन इसकी दे देते हैं। ओके, तो देखिए अगर हम बात करें भौतिक भूगोल की, तो भौतिक भूगोल में आपने तीन चीजें देखी। एक आपको देखने को मिलेगा जलवायु विज्ञान, जलवायु विज्ञान, ओके, और दूसरा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा समुद्र विज्ञान, समुद्र विज्ञान, और तीसरा आपको देखने को मिलेगा भू आकृति विज्ञान, भू आकृति विज्ञान। तो देखिए जो समुद्र विज्ञान है और साथ में जलवायु विज्ञान है, ये दोनों आपको एक ही एक तरह से टॉपिक देखने को मिलेंगे। ये क्या है, ये आपको एक टॉपिक देखने को मिलेगा। ओके, ये क्या है, एक टॉपिक है, हम इसको एक साथ में ही हम कवर करेंगे। और ये क्या है, भू आकृति विज्ञान, जिसको जियोमॉर्फोलॉजी बोलते हैं, ये आपको दूसरे टॉपिक के रूप में देखने को मिलेगा। मतलब ये हमारा क्या है, ये हमारा सेकंड टॉपिक होगा। ओके, ये क्या होगा, हमारा सेकंड टॉपिक होगा। इस तरह से हम पढ़ते हुए चलेंगे। देखिए जब हम जलवायु विज्ञान और समुद्र विज्ञान के यहाँ पर बात करेंगे या फिर भू आकृति विज्ञान की बात करेंगे, तो यहाँ पर जब भी आप लोग पढ़ें तब आप लोग दिमाग में रखिएगा जैसे कि क्या और क्यों, क्या और क्यों। ओके, जैसे कि अगर हम बात करें, जैसे मौसम में परिवर्तन होता है तो मौसम में परिवर्तन क्यों होता है, पृथ्वी का तापमान बढ़ रहा है तो पृथ्वी का तापमान क्यों बढ़ रहा है। ओके, तो जब भी हम कारण को तलाशने का प्रयास करते हैं तो यही क्या बन जाता है, साइंस बन जाता है। यही क्या बन जाता है, साइंस बन जाता है।
और साइंस के बिना हम geography की कल्पना नहीं कर सकते। अगर आपको यही नहीं पता होगा टेम्परेचर क्या होता है, टेम्परेचर का ट्रांसफर होता है वो कैसे होता है, मतलब हीट का ट्रांसफर कैसे होता है, हीट क्या चीज होती है, हीट कैसे प्रोड्यूस होती है, तो आप लोग कभी भी geography को अच्छे से नहीं समझ सकते। इसीलिए कहा जाता है कि geography है वो एक आपको साइंस की ही एक ब्रांच आपको देखने को मिलेगी। यानी कि जब भी आप जलवायु विज्ञान होगा, जलवायु विज्ञान का अध्ययन करने का प्रयास करेंगे तो उसमें साइंस कहीं ना कहीं अपना बहुत ही महत्वपूर्ण रोल रखती है। ओके, तो चलिए हम लोग थोड़ा सा इसका बेसिक है वो एक बार इसका बेसिक समझ लेते हैं। तो आप लोगों के लिए यहाँ पर डालना है जलवायु विज्ञान हेडिंग, जलवायु विज्ञान। तो देखिए जलवायु विज्ञान की अगर हम लोग बात करें तो इसमें देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर एक चीज देखने को मिलेगी। सबसे मुख्य बात क्या है, जलवायु विज्ञान के अंतर्गत हम वायुमंडल का अध्ययन करते हैं। किसका अध्ययन करते हैं हम? वायुमंडल का अध्ययन करते हैं। किसका अध्ययन करते हैं हम लोग? वायुमंडल का अध्ययन करते हैं। और वायुमंडल में हम किस चीज का अध्ययन करते हैं? जलवायु विज्ञान के अंतर्गत हम वायुमंडल का अध्ययन करते हैं। लेकिन वायुमंडल है वो किसी चीज से मिलकर के तो बना होगा, ये इंसान तो है नहीं। ओके, तो देखिए वायुमंडल का जब हम अध्ययन करेंगे तो इसमें सबसे पहले आता है तापमान। ओके, क्या आता है? तापमान आता है। दूसरा पवन है, उसका हम अध्ययन करेंगे। तीसरा जो हम अध्ययन करेंगे वो आर्द्रता, जिसको ह्यूमिडिटी बोलते हैं, उसका अध्ययन करेंगे। इसके अलावा हम लोग अध्ययन करेंगे इसके अंतर्गत बादल का अध्ययन करेंगे। इसके अलावा हम लोग इसमें अध्ययन करेंगे वर्षा का अध्ययन करेंगे। तो इन सभी टॉपिक्स का हम यहाँ पर अध्ययन करने वाले हैं। ओके, देखिए यहाँ पर चित्रा मैम आ गई हैं, वो बोल रहे हैं हेलो, आप लोग कैसे हैं। देखिए 4 लोग हैं वो अभी ऐड हो गए हैं। ये देखिए अगर हम मौसम की बात करें और जलवायु विज्ञान में हम किसका अध्ययन करेंगे, हम मौसम का अध्ययन करेंगे। देखिए यहाँ से आप लोगों को एकदम फोकस स्टडी स्टार्ट करनी है। यहाँ से अगर आप लोगों के अंदर भटकाव आया तो geography की आप माजिद हुसैन पढ़ लीजिए, खुल्लर पढ़ लीजिए, या फिर जीसी लोइन पढ़ लीजिए, या फिर सभी एनसीईआरटी पढ़ लीजिए, आपका बेसिक नहीं बनने वाला और आप क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। अभी केवल ध्यान से सुनिएगा, आपको सारी चीजें हैं वो एकदम हलवा की तरह लगने लगेंगी, एकदम मजा आएगा, एकदम बहुत एकदम मजा आने वाला है आज आप लोगों को। तो देखिए इसके अलावा हम जलवायु विज्ञान में किसका अध्ययन करेंगे, हम मौसम का अध्ययन करेंगे। इसके अलावा हम जलवायु विज्ञान में किसका अध्ययन करेंगे, इसके अलावा हम जलवायु विज्ञान में हम जलवायु का अध्ययन करेंगे। अब देखिए यहाँ से ही टॉपिक निकलता है। अब हम हल्के हल्के स्टेप बाय स्टेप आपको आगे ले जाते हैं। अभी दौड़ना नहीं है, बस अभी घुटनों पर हल्के हल्के चलना है, फिर उठना है, फिर हल्के हल्के चलना सीखना है। तो सबसे पहले अगर हम आपसे पूछें मौसम क्या है, तो मौसम क्या है इसको अच्छे से समझिएगा। अगर आप लोग मौसम समझ गए तो, अगर मौसम आप समझ गए तो इसी का जो विस्तृत रूप होता है वही क्या है, जलवायु है। तो मौसम क्या है, तो मौसम में आपको कुछ की पॉइंट देखने को मिलेंगे। ये की पॉइंट अगर आपने लिखते समय या फिर इसको समझते समय अगर मिस कर दिए तो आप कभी भी मौसम को नहीं समझ सकते। सबसे पहले मौसम के अंतर्गत, इसकी डेफिनेशन के अंतर्गत जो चीज आती है वो होता है सीमित क्षेत्र। मौसम किसे कहेंगे? एक सीमित क्षेत्र में, एक सीमित क्षेत्र में, एक सीमित क्षेत्र में जो एक सीमित क्षेत्र में अल्पकालिक वायुमंडलीय परिवर्तन को ही मौसम कहते हैं। ओके, तो लिख लीजिए अल्पकालिक वायुमंडलीय परिवर्तन को, वायुमंडलीय परिवर्तन को मौसम कहते हैं। ओके, तो दो चीजें क्या हैं, एक मौसम के अंतर्गत जो महत्वपूर्ण चीज है वो एक सीमित क्षेत्र। जैसे मौसम हो सकता है वो किसी जिले का अलग मौसम हो सकता है, आपके स्थान का अलग हो सकता है, पड़ोस के स्थान का दूसरा मौसम हो सकता है। तो आप लोग बोलते हैं ना, मौसम नंबर एक सीमित समय के लिए होता है और सीमित क्षेत्र में होता है। आप लोग बोलते नहीं सुबह का मौसम बड़ा सुहाना है, कभी ऐसा आपने सुना है सुबह की जलवायु बड़ी अच्छी है? नहीं ना, कभी नहीं सुना होगा। आप हमेशा यही बोलेंगे कि आज सुबह का मौसम बड़ा सुहाना है। फिर दोपहर में गर्मी पड़ने लगी, व्यापक गर्मी पड़ने लगी, भयानक वाली, कि कहाँ कहाँ से पसीना निकल रहा है। खासकर पसीना जब निकलता है दिक्कत सबसे ज्यादा किसकी होती है, जो मेकअप वेकअप भर भर के करते हैं, क्योंकि फिर उधर से गंगा यमुना बन जाती है जहां से पसीना निकलता है, क्रीम पाउडर इतना ज्यादा लगा हुआ होता है, तो वो एक दूसरी बात है। लेकिन आप देखेंगे अब दोपहर में उमस बहुत ज्यादा हो रही है तो आप कहेंगे यार अभी मौसम बहुत खराब है। यानी कि मौसम है वो प्रत्येक घंटे प्रत्येक क्षण बदल सकता है। जैसे अभी क्या है, बहुत तेजी से धूप हो, अचानक में बारिश होने लगे और क्या फिर मौसम हो जाता है सुहाना सुहाना। फिर आप लोग कहते हैं यार अभी गर्मी थी लेकिन अभी बारिश हो गई, अब मौसम कितना अच्छा हो गया। यानी कि मौसम की जब भी हम बात करें तो दिमाग में आपके आना चाहिए कि अल्पकालिक समय के लिए वायुमंडलीय परिवर्तन को ही मौसम कहते हैं और सीमित क्षेत्र से संबंधित होता है। कभी आपने ऐसा सुना भारत का मौसम कैसा है? कभी आप लोगों ने सुना भारत का मौसम कैसा है? नहीं सुना होगा। आप हमेशा ये सुनते होंगे भारत की जलवायु कैसी है। तो जब जलवायु की हम बात करते हैं तो जलवायु की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है मौसम का ही जब हम विस्तृत स्तर पर जब हम इसको देखते हैं तो इसी को जलवायु कहते हैं। तो देखिए जब जलवायु की हम बात करें तो आपको ध्यान रखना है इसमें क्या होता है, विस्तृत क्षेत्र होता है, विस्तृत क्षेत्र होता है और लंबी समय अवधि होती है, लंबी समय अवधि होती है। ओके, तो लंबी समय अवधि, लंबी समय अवधि का मतलब है एक दिन एक घंटे का समय नहीं, बल्कि कई वर्षों का जो मौसम का औसत होता है उसी को जलवायु कहते हैं। क्या हुआ, तो आपके दिमाग में हमेशा ये चीज आनी चाहिए कि मौसम का बहुत लंबे समय का औसत है उसी को जलवायु कहते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि ये भारत है हमारा, क्या है, प्यारा भारत है। ओके, ये भारत थोड़ा सा टेढ़ा बन गया, कोई बात नहीं, फिर से बना देते हैं। तो देखिए ये भारत है, तो हम क्या बोलेंगे, भारत की जलवायु कैसी है? भारत की जलवायु मानसूनी जलवायु पाई जाती है, उष्णकटिबंधीय जलवायु पाई जाती है। इस तरह से आपने सुना होगा। तो जलवायु की जब हम बात करें तो आप लोग समझ जाइए कि हम मौसम का ही बात कर रहे हैं, लेकिन मौसम के एक लंबे समय का बात कर रहे हैं, मौसम के एक लंबे समय के औसत को ही जलवायु कहते हैं। ओके, दो टॉपिक आपके क्लियर हो गए यहाँ से। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और इसको समझने का प्रयास करते हैं। देखिए अभी हम जलवायु की बात कर रहे हैं तो जलवायु है वो किस तरह से परिवर्तित होती है और जलवायु और मौसम का ही संबंध आपको देखने को मिलेगा ऋतु परिवर्तन से। तो देखिए चलिए एक बार हम देखते हैं, भारत की बात कर लेते हैं। ये देखिए सर्कल है, ये क्या है, सर्कल है। ओके, ये थोड़ा सा कल्पना कर लीजिए कि हमने कैलेंडर को एक गोले के रूप में बना दिया, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि जनवरी आता है, फिर अप्रैल आता है, फिर सितंबर आता है, फिर उसके बाद दिसंबर आता है, यानी कि 12 महीने का चक्कर इसी तरह से चलता रहता है। तो ये चक्र क्या है, महीनों को हमने इस गोले में घड़ी के रूप में यहाँ पर लिख दिया है। तो मानते हैं देखिए यहाँ पर है दिसंबर का समय लगभग में। अब देखिए आपको बुक्स की जरूरत नहीं, आप अपने दिमाग से ही सोचेंगे, सभी क्वेश्चन का आंसर आप लोग करने लगेंगे। देखिए अगर हम दिसंबर की बात करें, ओके, अगर हम दिसंबर की बात करें और फिर दिसंबर के बाद यहाँ पर हम ले लेते हैं मार्च का समय ले लेते हैं। ओके, इसका ले लेते हैं, मार्च का समय ले लेते हैं। फिर हम लोग फिर यहाँ पर जून का समय ले लेते हैं। ओके, फिर हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं सितंबर। अब देखिए हम आप लोगों से ही पूछेंगे, आप आराम से क्वेश्चन का आंसर कर देंगे, आपको कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है। अभी भूल जाइए, डेटा भूल जाइए कि 21 जून का समय है, 23 दिसंबर का समय है, भूल जाइए। अभी हम लोग इसके बहुत ही डीप में जाने वाले हैं। अभी हम आपका एक बेसिक फ्रेमवर्क बना रहे हैं कि geography क्या है, आप geography को किस रूप में देखते हैं, वो हम आपको समझाना चाह रहे हैं। एक बेसिक अप्रोच पहले दिमाग में लाइएगा, फिर हम उसके ऐसे लेयर बाय लेयर अंदर जाएंगे। तो देखिए अगर हम दिसंबर के समय ले लेते हैं, क्योंकि अभी दिसंबर गया है, हम लोग जनवरी में एंटर किए हैं, नए नए साल का एक नई नई उमंग होगी आप लोगों के अंदर, तो हम लोग दिसंबर का ही समय ले लेते हैं। ओके, देखिए दिसंबर के समय से जैसे आप मार्च के इधर जा रहे हैं, किधर जा रहे हैं, मार्च के इधर जा रहे हैं, व्हाइट कलर ले लेते हैं।
दिसंबर से मार्च की ओर जाएंगे तब आपको पता है अब हल्के हल्के मार्च में क्या आने लगती है, तापमान में वृद्धि होने लगती है। दिसंबर से जैसे जैसे हम मार्च की ओर जाते हैं तो यहाँ पर हल्के हल्के आपको तापमान में वृद्धि देखने को मिलेगी। वैसे आप मार्च से जून के इधर जाएंगे तब आप देखेंगे कि तापमान तेजी से बढ़ता है। फिर क्या होता है, तापमान है वो बहुत तेजी से बढ़ने लगता है और यहाँ पर तापमान बढ़ता जाता है। और आप देखेंगे कि जून के समय तक भारत में भीषण गर्मी पड़ने लगती है और फिर क्या होते हैं, सभी लोग पानी पानी मांगने लगते हैं, तो आपको देखने को मिलेगा। यानी कि फिर हम जून तक आते हैं तो बहुत ज्यादा गर्मी होने लगती है। जब गर्मी होगी तो पानी गर्म होगा, पानी गर्म होगा तो पानी गर्म होने के बाद जल वाष्प में बदलेगा, जल वाष्प में बदल के वो भारत में चारों तरफ फैल जाएगा। फिर क्या होगी, तापमान के बढ़ने से आर्द्रता में वृद्धि होगी। तो आप देखेंगे कि यहां तक आते आते अब आर्द्रता है उसमें भी वृद्धि होने लगती है। अब आर्द्रता में वृद्धि होती है, फिर बारिश होती है और आप लोग जानते हैं कि जुलाई के मौसम में यहाँ पर बारिश होने लगती है। जब बारिश होने लगेगी तो हल्के हल्के तापमान कम होने लगता है। फिर आप जून से सितंबर की ओर जाएंगे, जब जून से सितंबर की ओर जाएंगे तब आप देखेंगे कि तापमान में अब हल्के हल्के कमी आने लगती है। अब फिर सितंबर से दिसंबर की ओर जाएंगे तब आप देखेंगे कि फिर से तापमान में तेजी से कमी आने लगती है। तो ये साइकिल है, ये हमेशा चलता रहता है इसी तरह से। और यही भारत में आपको भारत की जो ऋतुएं देखने को मिलेंगी इसी तरह से देखने को मिलेंगी। तो देखिए जो दिसंबर के समय जो ऋतु होती है उसी को बोलते हैं शीत ऋतु। अभी क्या चल रहा है, बड़े मस्त ठंडा मौसम चल रहा है, तो ये क्या है, शीत ऋतु का मौसम चल रहा है। मार्च के समय क्या होता है, कहते हैं नए नए कपड़े पहनते हैं, होली का समय होता है तो पेड़ भी क्या होते हैं, अपने पत्ते गिरा देते हैं, वो भी नए नए कपड़े पहनते हैं हम लोग कहते हैं। ओके, तो वो कौन सा मौसम होता है, बसंत ऋतु का मौसम होता है। किसका मौसम होता है, बसंत ऋतु का मौसम होता है। और जैसे हम मार्च से जून के इधर आते हैं तब आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर ग्रीष्म ऋतु। ओके, ग्रीष्म ऋतु मतलब गर्मी का मौसम आपको देखने को मिलेगा। ओके, और इसी तरह से आप लोग इधर देखेंगे जून से सितंबर के बीच में आपको देखने को मिलेगा हमारे यहाँ मानसून है वो एंटर कर जाता है भारत में और बारिश होती है, मानसूनी वर्षा होती है। तो ये आपको देखने को मिलेगा वर्षा ऋतु आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, वर्षा ऋतु आपको देखने को मिलेगी। वर्षा ऋतु है एक कब से कब के बीच में आपको देखने को मिलेगा, ये आपको जून से सितंबर के बीच में देखने को मिलेगा। फिर जून से सितंबर के बाद में जो मानसून होता है वो रिट्रेट होने लगता है। आप लोग सोच रहे हैं कि कुछ लिखा नहीं रहे, सिर्फ समझा रहे, तो आज आपको कुछ भी नहीं लिखाया जाएगा, सिर्फ आपको समझाया जाएगा।
इन टॉपिक्स के अंदर हम लेयर बाय लेयर जाएंगे। ये जो टॉपिक्स है जो अभी हम आपको 5 मिनट में समझा दिए, इसके ऊपर हमारी लगभग 5 घंटे की क्लास चलने वाली है और इसको बहुत अच्छे से आप लोगों को क्लियर कराया जाएगा, क्योंकि हम आपको बोले थे हम पूरा geography, इन्वायरमेंट और एग्रीकल्चर इनको 180 घंटे में आपको कवर कराएंगे। कितने घंटे में? 180 घंटे में। या फिर आप लोग क्लासेस में कन्वर्ट करें तो यहाँ पर आपको सॉरी 160 घंटे में यहाँ पर 80 क्लासेस हम आपको देने वाले हैं। ओके, 80 क्लासेस हम आपको देने वाले हैं, 160 घंटे की क्लासेस आप लोगों की चलेंगे। तो चलिए हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है, तापमान। यहाँ पर देखिए ऋतु में परिवर्तन हो रहा है, क्यों हो रहा है? क्योंकि तापमान कम ज्यादा हो रहा है, यानी कि तापमान बहुत महत्वपूर्ण रोल रखता है इस जलवायु विज्ञान में। जलवायु विज्ञान में बहुत इंपॉर्टेंट रोल रखता है तापमान। अब थोड़ा सा तापमान देख लेते हैं, ये तापमान क्या है, तापमान क्या क्या लड़की है या फिर लड़का है, और हम इस तापमान को कैसे समझ सकते हैं। तापमान को आज आप लोग एक अलग ही लेवल पे समझेंगे। अभी तक आपने तापमान को समझा होगा, वो बहुत ही छोटे लेवल पे समझा होगा। आज आपको समझ में आएगा कि हमें किस अप्रोच में, कितना डीप में, किस तरह से सारी चीजें बड़ी ही आसानी के साथ आप समझ में आ जाती हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं तापमान को। ओके, तो देखिए यहाँ पर आपको अगर हम जलवायु विज्ञान की बात करें, जलवायु विज्ञान की बात करें तो देखिए जलवायु विज्ञान में अभी हम वायुमंडल में हम आपको बताए थे क्या पढ़ेंगे, तापमान पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे यहाँ पर हम तापमान पढ़ेंगे। और तापमान है, देखिए अब ये तापमान है, किस तरह से टॉपिक्स निकलते हैं आपको बताते हैं। देखिए जब भी आप जलवायु विज्ञान को पढ़ेंगे तो आपको दो चीजें देखने को मिलेंगी। एक होता है बेसिक, हम पहले क्या देखेंगे, बेसिक देखेंगे। जब हम बेसिक देख लेंगे तब उसका एडवांस अपने आप निकल आता है, फिर उसके बाद हम टॉपिक का अध्ययन करते हैं। ओके, तो बेसिक के बाद में आता है टॉपिक। ओके, तो देखिए हमारा टॉपिक क्या है, तापमान। हमारा टॉपिक क्या है, तापमान हमारा टॉपिक है। लेकिन इस तापमान को समझने के लिए आपका एक बेस होना चाहिए, तभी आप इस तापमान को समझ सकते हैं। ये बेस क्या है, तो बेस है हीट, यानी कि ऊष्मा। ऊष्मा जब तक आप नहीं समझेंगे तब तक आप तापमान को समझ ही नहीं सकते। यानी कि हीट क्या है, ये आपका बेसिक है। जैसे ही आप हीट को समझ जाएंगे आप तापमान का अध्ययन आराम से कर लेंगे। अब देखिए इस हीट का आपको अध्ययन कहाँ करना है, साइंस में करना है, लेकिन इस तापमान का अध्ययन कहाँ करना है? तापमान का अध्ययन हम तीन स्तरों पर करेंगे। लेकिन जैसे ही आप तापमान का अध्ययन करेंगे ऑटोमेटिकली आपके इससे संबंधित अन्य टॉपिक हैं वो भी निकल आएंगे, जैसे कि दाब। ओके, तो हम वायु दाब को भी देखेंगे। दाब है, दाब क्या होगा वो आपका साइंस का पार्ट होगा, लेकिन वायु दाब क्या है वो आपका geography का पार्ट होगा। इसी तरह से हम लोग बात करेंगे आर्द्रता की, वायुमंडलीय आर्द्रता। देखिए केवल अगर हम आर्द्रता बोलें, ह्यूमिडिटी बोलें, तो वो पार्ट किसका है? बेसिक है पार्ट है, वो आपका साइंस का पार्ट है। लेकिन हम उसमें वायुमंडलीय आर्द्रता अगर जोड़ दें तो वो पार्ट किसका हो जाता है? geography का पार्ट हो जाता है। तो इसी तरह से हम अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले अभी हम किसका अध्ययन करने जा रहे हैं? तापमान का अध्ययन करने जा रहे हैं। तो चलिए हम लोग आते हैं तापमान के ऊपर। अब तापमान आपको अब एक नई हेडिंग यहाँ पर डालनी है। अगर देखिए तापमान की अगर बात करें तो तापमान अन्य अन्य नजरियों से अलग अलग हो सकता है। तापमान की डेफिनेशन आप अलग अलग व्यक्ति से पूछेंगे तो वो डेफिनेशन आपको अलग अलग निश्चित तौर पर मिलेगी। अगर हम तापमान है वो किसी साइंस के विद्यार्थी से पूछे, मतलब विज्ञान की भाषा में अगर हम तापमान पूछे तो इसकी डेफिनेशन है वो अलग हो सकती है। लेकिन वहीं हम जब तापमान का अध्ययन भूगोल में करेंगे, यानी कि कोई भूगोल शास्त्री है उससे अगर हम तापमान के बारे में पूछेंगे तो वो अलग अप्रोच में इसको एक्सप्लेन करेगा। इसी तरह से अगर हम किसी पर्यावरणविद होगा, यानी कि जब हम पर्यावरण में तापमान का अध्ययन करेंगे तब इसका मतलब हो जाएगा वो एकदम डिफरेंट हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं विज्ञान में तापमान का क्या मतलब होता है। तो देखिए जब भी हम विज्ञान में तापमान की बात करते हैं, यहाँ पर देखिए बबलू आगे हैं, लड़की है, ओके। तो देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर विज्ञान की, तो विज्ञान में आपको देखने को मिलेगा तापमान क्या है, एक स्केल है, मतलब एक सिर्फ मापक है। मापक को इंग्लिश में क्या कहते हैं? स्केल। ओके, तो क्या है? एक स्केल है। तापमान क्या है विज्ञान की परिभाषा में? सिर्फ एक स्केल है, एक मापक है। किसका मापक है? ऊष्मा का मापक है। किसका मापक है? ऊष्मा का मापक है तापमान। ओके, तो लिख लीजिए आप लोग, किसी वस्तु में निहित, किसी वस्तु में निहित ऊष्मा का मापन, ऊष्मा का मापन ही क्या है? तापमान। यानी कि उस वस्तु के अंदर कितनी ऊष्मा है उसी ऊष्मा को हम क्या बोलेंगे? तापमान बोलेंगे। ये विज्ञान की परिभाषा में हो गया। चलो विज्ञान वाले स्टूडेंट से पूछेंगे तो वो इस तरह से बताएगा कि तापमान क्या है। तापमान एक मापक है, यानी कि एक स्केल है। किसका मापक है? ऊष्मा का मापक है। ओके, यानी कि ऊष्मा को मापने की एक इकाई के रूप में आप इसको देख सकते हैं। चलिए हम लोग आते हैं एक भूगोल शास्त्री से अगर हम पूछें तापमान क्या है, या फिर हम बोलें कि भूगोल की दृष्टि से तापमान क्या है, तो चलिए हम लोग आते हैं। तो देखिए भूगोल की दृष्टि में अगर हम देखें तो तापमान है वो मौसम को प्रभावित करने वाला, मौसम को प्रभावित करने वाला सर्वप्रमुख कारक है, करने वाला सर्वप्रमुख कारक है। ओके, तो देखिए मौसम को सबसे ज्यादा प्रभावित कौन कर रहा है? तापमान ही सबसे ज्यादा प्रभावित करता है। तो मौसम को प्रभावित करने वाले कारकों में से सर्वप्रमुख कारक क्या है? तापमान है। जैसे तापमान बढ़ता है तब आप लोग जानते हैं वहां पर आप देखेंगे मौसम कैसा हो जाता है, बहुत गर्म हो जाता है। लेकिन रात में क्या होता है, तापमान गिर जाता है तो मौसम क्या हो जाता है, बहुत ठंडा हो जाता है। तापमान जैसे बढ़ता है तो आप देखेंगे तापमान बढ़ने से आर्द्रता बढ़ती है, आर्द्रता बढ़ने से बारिश होती है, बारिश होने से क्या होता है, मौसम में परिवर्तन आ जाता है। यानी कि मौसम को प्रभावित करने वाले कारकों में से सर्वप्रमुख कारक कौन सा है? तापमान है। चलिए हम लोगों ने देख लिया कि यहाँ पर भूगोल की दृष्टि में तापमान क्या है, एक कारक है। अब यहाँ पर स्केल नहीं है, यहाँ पर एक कारक है। लेकिन अगर हम किसी पर्यावरणविद से पूछें या फिर हम पर्यावरण वाले स्टूडेंट से पूछें कि तापमान क्या है, तो वो तापमान बोलेगा पर्यावरण को, वो बोलेगा पर्यावरण को प्रभावित करने वालों में, प्रभावित करने वालों में मौसम सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है, सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है। क्योंकि आपने देखा कि पर्यावरण है, उसमें आप लोगों ने देखा कि पर्यावरण को सबसे ज्यादा इफेक्ट कौन करता है, मौसम ही करता है ना। क्योंकि मौसम में अगर परिवर्तन आएगा तो मौसम में परिवर्तन आएगा तो पर्यावरण भी हल्के हल्के चेंज होगा, क्योंकि पर्यावरण का एक अभिन्न अंग मौसम ही है। क्योंकि मौसम मौसम के औसत को ही क्या बोलते हैं हम, जलवायु बोलते हैं। अब जलवायु परिवर्तित होगी तो कहीं ना कहीं पर्यावरण परिवर्तित होगा। जैसे आप देखेंगे कि अब मौसम, हम बोलते हैं कि पहले की अपेक्षा मौसम है वो थोड़ा सा चेंज हो गया है, मौसम है अब वो ज्यादा गर्म होने लगे हैं मौसम, यानी कि मौसम गर्म हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि मौसम लंबे समय तक अगर गर्म रहेंगे तो जलवायु भी तो गर्म होगी, जलवायु में भी तो परिवर्तन आया, क्योंकि जलवायु का संबंध किससे है, मौसम से ही तो है। तो वो चीज आपको देखने को मिलेगी। ओके, तो ये चीज आपने देखी। लेकिन यहाँ पर हम लोगों ने अभी बात की विज्ञान की परिभाषा में तापमान क्या है, एक ऊष्मा का मापक है। आखिर ये ऊष्मा क्या है, हीट क्या है, चलिए हम लोग थोड़ा सा बात करते हैं। हीट कहते हैं इसके अंदर, इस बंदे के अंदर बहुत गर्मी है। ओके, तो चलिए हम लोग देखते हैं कि गर्मी क्या है। वो गाने भी आते हैं हाय हाय गर्मी। तो आज आप लोग देखते हैं कि गर्मी क्या है, आप गर्मी को किस नजरिए से देखते हैं, ऊष्मा को किस नजरिए से देखते हैं। तो देखिए आज ऊष्मा को आप लोग समझेंगे, फिर हम लोग बात करेंगे कि पृथ्वी को ऊष्मा कहाँ से मिलती है, पृथ्वी के ऊष्मा का मुख्य स्रोत कौन सा है, वो भी हम लोग अभी देखेंगे। तो चलिए यहाँ पर आपको डालनी है हीट, क्योंकि हीट क्या है हमारा बेसिक है। अगर हमें हीट नहीं समझ में आया तो हम तापमान को नहीं समझ पाएंगे। ओके, तो देखिए अगर हम हीट की बात करें, मतलब अगर हम ऊष्मा की बात करें, ओके, हीट की बात करें यानी कि हम ऊष्मा की बात करें, तो ऊष्मा क्या है, एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है, यानी कि ऊर्जा का ही एक रूप है। क्या है हीट, क्या है आपसे कोई पूछे तो आपको सिंपल डेफिनेशन बोलनी है, एक लाइन में बोलना है कि ऊष्मा का ही एक रूप है, यानी कि फॉर्म ऑफ एनर्जी है, फॉर्म ऑफ एनर्जी है। ओके, तो यानी कि ऊर्जा का ही एक रूप है। ओके, ये चीज आपने देखा। ऊष्मा, ऊष्मा को सुषमा बोल सकते हैं, कोई बात नहीं, आप लोग सुषमा बोलने में आपको मजा आ रहा है, कुछ मतलब सुषमा बोल करके आपको अपने अंदर ऊष्मा महसूस हो रही है तो आप बोल सकते हैं, क्यों नहीं बोल सकते, कोई बात नहीं, आप बोल लीजिए, लेकिन एग्जाम में लिखते समय वहां पर ऊष्मा ही लिखना है। ओके, और कभी आपसे एग्जाम इंटरव्यू बोर्ड में पूछा जाएगा तब मत बोलना, ओके, वरना फिर वो लोग गर्म हो जाएंगे, कहेंगे पता नहीं कौन है, और पता चला आपके एग्जाम जो इंटरव्यू बोर्ड है उसी में कोई सुषमा बैठी हुई है तो क्या होगा, फिर तो वो अच्छे से गर्म कर देंगे। तो ऐसा नहीं करना वहां पर। अभी आप बोल लीजिए अपनी आत्मसंतुष्टि के लिए, अगर आपके अंदर ऊष्मा आती है उस वजह से तो। ओके, तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो देखिए ये चीज आपको देखने को मिलेगी, लेकिन हमारी पृथ्वी को ये ऊर्जा, ये ऊष्मा कहाँ से मिलती है, आपके दिमाग में कभी ऐसे दिमाग में ख्याल आया कि हमारी पृथ्वी ना ही इतनी गर्म होती है ना ही इतनी कभी ठंडी होती है कि यहाँ पर जीवन ही ना रहे? यानी कि एक ऊर्जा का एक स्रोत होगा हमारी पृथ्वी के पास, तभी हमारी जो पृथ्वी है वो ना ही इतनी ठंडी होती है ना ही इतनी गर्म होती है कि यहाँ पर जीवन है वो समाप्त हो जाए। तो देखिए आपको ये देखने को मिलेगा, ये यहाँ पर अच्छे से बनाइए। देखिए हमारी पृथ्वी को जो ऊर्जा का सबसे प्रमुख स्रोत है, सर्वप्रमुख स्रोत है, वो क्या है? सूर्य है, मतलब सन है। क्या है? सूर्य। ये देखिए आपको नोट्स बनाने हैं इसके बहुत अच्छे से। अब देखिए ये सन है, यहाँ से क्या आता है? एनर्जी आता है। ओके, क्या आता है? एनर्जी आता है। लेकिन अब सूर्य के पास ऊष्मा कहाँ से आ गई? सूर्य के पास ये एनर्जी कहाँ से आई? तो चलिए हम लोग देखते हैं। इस सूर्य है जो हमारे सूर्य को क्या बोलते हैं, चंदा मामा बोलते हैं, सूर्य को पता नहीं क्या बोलते हैं। ओके, तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो सूर्य के पास ये ऊर्जा कहाँ से आई, हीट कहाँ से आई? तो देखिए सूर्य के पास क्या है आपको देखने को मिलेगा, हाइड्रोजन है। तो जब भी हाइड्रोजन और हाइड्रोजन है इनका फ्यूजन होता है। फ्यूजन का मतलब होता है संलयन। ओके, फ्यूजन की प्रक्रिया के द्वारा ओके यहाँ पर बनता है हीलियम बनता है, और हीलियम के साथ आपको देखने को मिलेगा कि बहुत सारी एनर्जी उत्पन्न होती है। क्या निकलती है? एनर्जी, मतलब आपको देखने को मिलेगा ओके एनर्जी प्रोड्यूस होती है। और यही एनर्जी क्या है? यही एनर्जी क्या है? ऊष्मा है। लेकिन ये एनर्जी किस फॉर्म में निकलती है? ये एनर्जी शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में निकलती है, जिसको शॉर्ट वेव रेडिएशन। आप लोग सोच रहे होंगे कि आखिर ये शॉर्ट वेव रेडिएशन क्या है, तो जिसको बोलते हैं हिंदी में लघु तरंग विकिरण। अभी आप लोग पेशेंस रखिए, अभी हम हीट के अंदर ही पढ़ने वाले हैं कि शॉर्ट वेव रेडिएशन और लॉन्ग वेव रेडिएशन क्या होता है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, जब सूर्य से ऊष्मा पृथ्वी पर आती है तो वो किस फॉर्म में आती है? तो वो आती है शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में। किस रूप में आती है? शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में ऊष्मा आती है और वो पृथ्वी को प्राप्त होती है। मानते हैं ये क्या है, हमारी प्यारी सी पृथ्वी है, इसको प्राप्त होती है। और एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि हमारी पृथ्वी को 100 यूनिट ऊर्जा मिली। कितनी यूनिट मिली भाई? 100 यूनिट ऊर्जा मिली। ओके, कितनी ऊर्जा मिली हमारी पृथ्वी को? 100 यूनिट ऊर्जा मिली। अब इस 100 यूनिट ऊर्जा है, अब इसको कैसे वितरित किया जाता है एक बार हम ये भी देखते हैं। तो ये 100 यूनिट ऊर्जा है, ये दो रूपों में विखंडित होती है। अभी कुछ लोग हैं जो एक्स्ट्रा पढ़ के बैठे होंगे, वो क्या हो जाएंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे। अब आप लोग ऊष्मा बजट में मत चले जाइएगा। ओके, ऊष्मा बजट डिफरेंट चीज है, हम आपको यहाँ पर एक बेसिक अप्रोच आपका बना रहे हैं। तो देखिए, मानते हैं सूरज से हमें कितनी मिली, 100 यूनिट ऊर्जा मिली। ये 100 यूनिट ऊर्जा है, ये दो भाग में डिवाइड हो जाती है।
एक 50 यूनिट में, किसमें 50 यूनिट में डिवाइड होती है और 50 यूनिट इधर डिवाइड होती है। ओके, देखिए जो ये 50 यूनिट है ये आपको देखने को मिलेगा, जो हमारे हरे वनस्पतियां हैं वो इस 50 यूनिट को ले लेती हैं। कौन ले लेता है इन 50 यूनिट को? हरे वनस्पति जो आपको देखने को मिलेंगे, हरे वनस्पति। ओके, तो जो हरे वनस्पति हैं ये 50 यूनिट जो सूरज से ऊर्जा आती है वो उसको ले लेते हैं और लेके क्या करते हैं, गर्म नहीं होते हैं वो क्या होते हैं, खाना बनाते हैं। इससे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा वो अपना भोजन बनाते हैं इसी ऊर्जा से। ओके, तो देखिए वो लोग क्या करते हैं, ये हरे पेड़ पौधे हैं वो क्या करते हैं, वो लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड हम लोगों से ले लेते हैं। ओके, और आपको देखने को मिलेगा वो लेते हैं जल, जल वो भूमि से ले लेते हैं, अपनी जड़ों से ले लेते हैं और वो इसी ऊर्जा का उपयोग करते हैं, मतलब शॉर्ट वेव रेडिएशन, मतलब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा वो क्या करते हैं, अपना भोजन बनाते हैं। भोजन क्या है जो आपको देखने को मिलेगा, C6H12O6 ये उनका भोजन है और प्लस क्या है, जल बनाते हैं, मतलब H2O क्या बनाते हैं, जल बनाते हैं। अगर आप लोगों ने विज्ञान में इन फॉर्मूलों को नहीं पढ़ा है तो परेशान मत होइएगा, समझ लीजिए ये क्या है, H2O क्या है, जल है। आज से आप लोग पानी पिए तो ये मत कहना कि हम पानी पी रहे हैं, बोलिएगा आज से हम H2O P रहे हैं। मम्मी से कहना कि मम्मी एक गिलास H2O लेकर के आओ, मम्मी कहेंगी हमारी बिटिया कौन सा नशा हो गया है, चरस गांजे के बाद ही H2O कौन सा आ गया, फिर जो चप्पल से मार लगाएंगी। तो कोई बात नहीं, थोड़ी सी मार सह लेना, लेकिन आप लोग यहाँ से थोड़ा सा समझ जाएंगे। अब जब भी आप लोग हवा छोड़े तो बोलना कि हम क्या छोड़ रहे हैं, हवा नहीं छोड़ रहे हैं, हम CO2 छोड़ रहे हैं, ऐसे बोलिएगा तो चीजें क्या हो जाएंगी, थोड़ी सी आसान हो जाएंगी। ओके, खाना खा रहे हैं तो आप क्या बोलिए, C6H12O6 हम खा रहे हैं यहाँ पर। ओके, तो इसी तरह तो पेड़ पौधे क्या है, वो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और साथ में ये H2O लेते हैं, और जो 50 यूनिट ऊर्जा मिली है भाई, ये इसका शॉर्ट वेव रेडिएशन है, इसको लेते हैं और इसके माध्यम से वो अपना खाना बना लेते हैं। खाना बना करके खाना खाते हैं और फिर वो बड़े बड़े हो जाते हैं और फिर हम उनको काट काट के खाते हैं। ओके, वो चीज आपको देखने को मिलेगी। लेकिन आप देखेंगे, ओके, देखिए जो इसी के नीचे अब हम कैसे लिखें, यहाँ पर जगह नहीं बची है, लेकिन फिर भी हम लिख देते हैं, थोड़ा सा इसको आगे पेज पे लिख देते हैं। ओके, तो आप लोग सोचिएगा CO2 H2O वाला है, इसी के जस्ट नीचे हम लिखने जा रहे हैं, तो वहां से ही आपको लिखना है। तो ये फिर से हम यहाँ पर लिख देते हैं CO2 plus जल H2O। Okay, तो यहाँ पर वो क्या लेते हैं, यहाँ पर सूर्य से आई ऊर्जा लेते हैं। ओके, अब यहाँ पर वो क्या बनाते हैं, C6H12O6 बनाते हैं, प्लस क्या बनाते हैं, यहाँ पर जल बनाते हैं। ओके, तो देखिए जब इसी प्रकाश को जो 50 यूनिट इन पेड़ पौधों को मिला, तो इस प्रक्रिया के द्वारा, ये क्या है, एक प्रोसेस है, ये क्या है, एक प्रक्रिया है, ये क्या है, एक प्रोसेस है, ये क्या है, एक प्रक्रिया है। इसी प्रक्रिया को बोलते हैं प्रकाश संश्लेषण। क्या बोलते हैं, प्रकाश संश्लेषण। आप लोग सोच रहे हो कितना बेसिक चीज बता रहे हैं, देखिए अभी बेसिक से कितना कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा, लेकिन आप लोगों के दिमाग में ऐसे ऐसे स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें आपके दिमाग में ऐसे जहन में घुस जाएंगी और आपको जलवायु विज्ञान है रातों में सपनों में आया करेगा। अभी नोरा फतेह आती होंगी जिनके सपनों में, उनके सपनों में क्या आएगा, जल बाष्प आएगा। ओके, और जिनके सपनों में रणबीर कपूर आते होंगे उनके सपनों में क्या आएगा, उनके सपनों में आएगा जल बाष्प या फिर तापमान उनके सपनों में आएगा। तो आप लोग थोड़ा सा पेशेंस रखिए, सब कुछ आएगा। देखिए अगर यहाँ पर हम बात करें प्रकाश संश्लेषण, तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा क्या चीज परिवर्तित हुई। देखिए इस प्रक्रिया में क्या हुआ, सूर्य से जो ऊर्जा आई वो ऊर्जा किस रूप में परिवर्तित हुई, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। इस प्रक्रिया में जो सौर ऊर्जा है, क्या है, सौर ऊर्जा है, वो किस में कन्वर्ट हुई, सौर ऊर्जा को कन्वर्ट किया जैव रासायनिक ऊर्जा में, जैव रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित किया। अब देखिए इस जब सौर ऊर्जा जैव रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हुई तो क्या तापमान बढ़ा पृथ्वी का, बताइए, यस नो। तापमान बढ़ा पृथ्वी का, यस या नो। देखिए जो 50 यूनिट जो आई थी, जो हम बताए थे, हरे पेड़ पौधे ले लिए और उन्होंने इस सौर ऊर्जा को जैव रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट कर दिया, क्या इससे पृथ्वी का तापमान बढ़ा, यस या नो? आपको जल्दी बताना है, यस या नो। नो, ओके, यहाँ पर सिप्रा सिंह बोल रही हैं कि नो, और लोग भी आंसर करिए। आप लोग सिर्फ देखने नहीं आए हैं, ऐसे देखने नहीं आए हैं, पर अब तो ये क्लास भी नहीं है ना कि यहाँ पर ऑफलाइन पढ़ रहे हैं कि पड़ोसी को देख रहे हैं। अरे अभी हम ही ऑप्शन में है सिर्फ देखने के लिए, तो हमारे क्वेश्चन का आंसर कर दीजिए कि यहाँ पर तापमान बढ़ा पृथ्वी का या फिर नहीं बढ़ा, जल्दी बताइए। और तीन लोग क्या कर रहे हैं एक्चुअली पता नहीं, वो हो सकता है दूसरे ग्रुप से देख रहे हो तो वो कमेंट कर रहे हो तो वहां कमेंट आ रही हो, तो हो सकता है। एक बार बताइए कौन कौन अभी ऑनलाइन है जिससे हमें समझ में आए कि कौन कौन किस ग्रुप में मैसेज कर सकता है। ओके, तो देखिए यहाँ पर सिप्रा सिंह ने बोला है कि यहाँ पर तापमान नहीं बढ़ा, तो जाहिर सी बात है एकदम सही आंसर आपने दिया कि जो 50 यूनिट आया जो हरे पेड़ पौधों को मिल गया और सौर ऊर्जा को उन्होंने परिवर्तित कर दिया जैव रासायनिक ऊर्जा में, इससे तापमान नहीं बढ़ता है।
क्या नहीं बढ़ता है? तापमान बिल्कुल नहीं बढ़ता है। लेकिन अब देखिए 50 यूनिट अभी भी बचा हुआ है ना, ये देखिए ये 50 यूनिट अभी बचा हुआ है। इस 50 यूनिट का क्या होता है, इस 50 यूनिट का, ये जो 50 यूनिट है ये किसके द्वारा लिया जाता है, इसको भी लिया जाता है। ये 50 यूनिट है ये वायुमंडल के द्वारा, वायुमंडल के द्वारा प्लस पृथ्वी की सतह के द्वारा, पृथ्वी की सतह के द्वारा ले लिया जाता है। अब देखिए जो ये 50 यूनिट है ये पृथ्वी के द्वारा और पृथ्वी की सतह के द्वारा और पृथ्वी का जो वायुमंडल है वो इसको ले लेता है। अब जब इस ऊष्मा को लेता है तो ये तो बेचारा सौर ऊर्जा को जैव रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित नहीं कर पाता, ये डायरेक्ट ले लेता है अपने सीने पर। और जब अपने डायरेक्ट अपने सीने पर ले लेता है तो क्या हो जाता है, बेचारा ये गर्म पड़ जाता है। ओके, तो आप देखेंगे इस 50 यूनिट की वजह से ही तापमान बढ़ता है। कौन सा? जो वायुमंडल के द्वारा लिया जाता है, पृथ्वी की सतह के द्वारा जो अवशोषित किया जाता है, इसी के कारण पृथ्वी का तापमान बढ़ता है। ओके, इसी के कारण पृथ्वी का तापमान बढ़ता है। अब यहाँ पर जगह नहीं है, हम आगे लिख देते हैं, नेक्स्ट पेज पर लिख देते हैं। ओके, तो देखिए जो दूसरी वाली 50 यूनिट बचा हुआ था, ये 50 यूनिट था, ओके, और ये 50 यूनिट था। ओके, ये 50 यूनिट है, किसके द्वारा लिया गया? वायुमंडल के द्वारा, वायुमंडल के द्वारा, और प्लस आपको देखने को मिलेगा पृथ्वी की सतह के द्वारा, पृथ्वी की सतह के द्वारा ले लिया गया। ओके, अब जब पृथ्वी की सतह के द्वारा ले लिया गया तब आप देखेंगे ये यहाँ पर सौर ऊर्जा है, सौर ऊर्जा है वो किस में परिवर्तित हो जाती है? ऊष्मा में परिवर्तित हो जाती है। किसमें? ऊष्मा में परिवर्तित हो जाती है। अब देखिए जब सौर ऊर्जा, वहां पर सौर ऊर्जा किसमें परिवर्तित हो रही थी? जैव रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो रही थी। लेकिन ये जो 50 यूनिट है ये सौर ऊर्जा किसमें परिवर्तित होती है? ऊष्मा में परिवर्तित होती है। और यही ऊष्मा मतलब हीट है, यही तापमान का कारण बनती है। तो आप देखेंगे इससे क्या हो जाता है, तापमान में वृद्धि हो जाती है। ओके, इससे क्या हो जाती है, तापमान में वृद्धि हो जाती है। आखिर ऊष्मा, ऊष्मा है, ये ऊष्मा कितने प्रकार की होती है, ये ऊष्मा कितने प्रकार की होती है एक बार हम लोग देखते हैं, तभी आप लोग वर्षा वर्षा संघनन की प्रक्रिया, जलवाष्प की प्रक्रिया और एल्बिडो के बारे में, बहुत सारी चीजों के बारे में आप लोग बहुत अच्छे से क्लियर कर लेंगे। अब ये बार बार ऊष्मा हमारा पीछा नहीं छोड़ रही है, और यहाँ पर बबलू तो सोच रहे होंगे सुषमा के बारे में, लेकिन हम यहाँ पर ऊष्मा की बात करते हैं, हीट की बात करते हैं। ये हीट है हमारा पीछा नहीं छोड़ रही। एक बार देखते हैं हीट कितने प्रकार की होती है, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर ऊष्मा की, ऊष्मा यानी कि हीट की, ओके, हीट की अगर हम बात करें तो देखिए हीट है वो दो प्रकार की होती है। कोई भी आपसे पूछे एकदम बेधड़क होकर के बोलिए, एकदम बेधड़क होकर के, ओके। तो ऊष्मा कितने प्रकार की होती है? ऊष्मा दो प्रकार की होती है। एक संवेदनशील ऊष्मा होती है, लिख लीजिए, एक होती है संवेदनशील ऊष्मा, ओके, संवेदनशील ऊष्मा होती है, और एक आपको देखने को मिलेगा गुप्त ऊष्मा होती है, ओके, एक होती है गुप्त ऊष्मा होती है, ओके, और एक क्या होती है जो संवेदनशील होती है, मतलब जिसको आप छू सकें, जिसको आप सेंस कर सकें, उसको बोलते हैं संवेदनशील, ओके। तो ये कौन सी होती है? सेंसिबल हीट होती है, ओके। कौन सी हीट होती है? सेंसिबल हीट होती है, ओके। और ये कौन सी हीट होती है? गुप्त ऊष्मा, जिसको बोलते हैं लेटेंट हीट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लेटेंट हीट बोलते हैं, ओके। एक कौन सी ऊष्मा होती है? सेंसिबल हीट होती है, यानी जिसको सेंस कर सकें उसको बोलते हैं यहाँ पर संवेदनशील ऊष्मा। गुप्त ऊष्मा वो होती है जो गुप्त है भाई, गुप्त चीज क्या होती है? दिखती नहीं है, जिसे हम महसूस नहीं कर सकते, जिसे हम महसूस नहीं कर सकते वो क्या है? गुप्त है भाई, ओके। तो गुप्त ऊष्मा और एक संवेदनशील ऊष्मा। जैसे संवेदनशील ऊष्मा के अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, जैसे आपने चाय पी रहे हैं एकदम गरम गरम, अब तो ठंडी मौसम मन करने लगा होगा, अरे एक कॉफी मिल जाती मम्मी आकर के दे देती बना करके, ओके, कोई बात नहीं। जैसे आप उस कप को पकड़ते हैं, गरम गरम आपको लगता है, तो आप क्या कर पा रहे हैं, उस कप को पकड़ रहे हैं, गरम गरम कप को पकड़ रहे हैं, तो आप उसको सेंस कर पा रहे हैं ना। जैसे ये हमारी बॉटल है, अब ये बॉटल है, हम इसको पकड़ रहे हैं तो अभी ठंडी की वजह से क्या हो गई, ठंडी हो गई है। अब हम इसको छू करके बता पा रहे हैं, अच्छा अरे ये तो ठंडी है यार, मतलब ये क्या है, सेंसिबल हीट है इसके अंदर। जैसे ही हम छुए और पता किए, इसका मतलब है इसके अंदर कौन सी हीट है, इसके अंदर संवेदनशील ऊष्मा है। कौन सी ऊष्मा है? संवेदनशील ऊष्मा है। तो संवेदनशील ऊष्मा के बारे में थोड़ा सा समझने का प्रयास करिए। जैसे आपको देखने को मिलेगा ठोस, ओके, जो ठोस होता है, ओके, एक आपको देखने को मिलेगा ठोस के बाद में क्या आता है, आपको तरल देखने को मिलेगा, ओके। तरल के बाद आपको क्या देखने को मिलेगा, गैस देखने को मिलेगा, ओके। यही अवस्थाएं आपको देखने को मिलेंगी ना, ठोस, तरल और गैस आपको अवस्थाएं देखने को मिलेगी। ठोस का मतलब क्या है? ठोस का मतलब है कि उसके अंदर जो अणु पाए जाते हैं वो अणुओं के बीच की दूरी बहुत कम है, मतलब वो क्या है, ज्यादा डेंस है, उसका घनत्व ज्यादा है। तो देखिए आपको देखने को मिलेगा, जैसे ठोस का अगर हम अणुओं की संख्या बनाए तो ऐसे एकदम पास पास होंगी, ऐसे एकदम क्या होंगी, पास पास होंगी। इसे हम क्या बोलेंगे, ठोस पदार्थ बोलेंगे। क्या बोलेंगे हम, ठोस पदार्थ बोलेंगे, ओके।
जैसे अगर हम तरल की बात करें तो ठोस की अपेक्षा इसके जो अणु होंगे वो क्या होंगे, थोड़े दूर दूर होंगे। अणु क्या होंगे, थोड़े दूर दूर होंगे। क्या होंगे, थोड़े दूर दूर होंगे। ओके, थोड़े से क्या है, अपेक्षाकृत दूर दूर है, तो ये क्या है, तरल अवस्था में है। ओके, और वैसे आपको एक गैसीय अवस्था देखने को मिलेगी। ओके, जैसे इसमें क्या होगा, अणुओं की जो बीच की दूरी होगी ना वो बहुत ज्यादा दूर दूर होगी, तो ये क्या होता है, गैसीय अवस्था में। जैसे जल है, जल को क्या कर दीजिए, उसका घनत्व कम कर दीजिए। घनत्व कम करने के लिए क्या करना होगा, तापमान होगा उसका कम होगा तो क्या हो जाएगा, वो ठोस अवस्था में आ जाएगा। तो ठोस है यानी कि घनत्व उसका बहुत ज्यादा हो गया, मतलब अणुओं के बीच की दूरी हो गई वो बहुत ज्यादा कम हो गई, तो वो क्या हो जाएगा, ठोस हो जाएगा। देखिए ठोस के अंदर जो संवेदनशील ऊष्मा है, जब ये संवेदनशील ऊष्मा है वो कैसे बढ़ती है, संवेदनशील ऊष्मा है तब बढ़ती है जब अणुओं के अंदर जो गतिज ऊर्जा होती है वो हम बढ़ाएंगे तो उसके अंदर संवेदनशील ऊष्मा आ जाती है। क्या आ जाती है, संवेदनशील ऊष्मा आ जाती है। जैसे मान लेते हैं लोहा ले लीजिए, लोहा को आप पीटिए, मारिए, ऐसे मारेंगे, ठोकेंगे, तब क्या होगा, उसके अंदर जो अणु पाए जाते हैं वो आपस में टकराएंगे, ऐसे टकराएंगे टकराएंगे, ऐसे टकराते रहेंगे। तब आप उस लोहे को पकड़ के देखिए वो क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। क्यों गर्म हो गया, क्योंकि आपने पीट पीट करके क्या किया, उसके अणुओं के अंदर जो गतिज ऊर्जा थी वो बढ़ा दी, मतलब अब वो क्या है, जल्दी जल्दी टकरा रहे हैं एक दूसरे से, उनके अंदर गति बढ़ गई। यानी कि इनके अंदर, अणुओं के अंदर अगर हम गति को बढ़ाएंगे, क्या करेंगे, अणुओं की गतिज ऊर्जा को हम क्या करेंगे, अगर बढ़ाएंगे तो आप देखेंगे संवेदनशील ऊष्मा बढ़ने लगेगी। यानी कि संवेदनशील ऊष्मा बढ़ेगी, क्या होगा, उसका तापमान बढ़ जाएगा ऑटोमेटिकली। ओके, तो ये क्या है, ये क्या है, कारण है, ये क्या है, कारण है। अगर हम किसी पदार्थ के अंदर अणुओं की गतिज ऊर्जा में वृद्धि करेंगे तो उससे क्या होगा, उसकी संवेदनशील ऊष्मा है वो बढ़ने लगेगी। क्या बढ़ेगी, संवेदनशील ऊष्मा है वो बढ़ने लगेगी। ओके, तो ये चीज आपको देखने को मिलेगी। ये क्या है, ये प्रभाव है भाई, ये क्या है, प्रभाव है। तो जैसे आप जब लोहे को पीटते हैं तो पीटने से उसके अणुओं के अंदर गतिज ऊर्जा है वो उत्पन्न हो जाती है, जिससे वो छड़ है वो क्या हो जाती है, गर्म हो जाती है। गर्म होना क्या है, ये प्रभाव है, लेकिन उसके कारण क्या है, कारण है उसके अंदर अणुओं की गति में वृद्धि करना। ओके, तो ये चीज आप लोग समझ गए ना, यानी कि जो संवेदनशील ऊष्मा है वो किस तरह से आप उसको कम कर सकते हैं, किस तरह से बढ़ा सकते हैं, ये चीज आप लोगों के अंदर, मतलब ये चीज आपको समझ में आ गई। ओके, लेकिन आप देखेंगे संवेदनशील ऊष्मा है वो गुप्त ऊष्मा में परिवर्तित हो सकती है और गुप्त ऊष्मा है वो संवेदनशील ऊष्मा में परिवर्तित हो सकती है। आप लोगों ने सुना होगा ऊष्मा यानी कि ऊर्जा कभी नष्ट नहीं होती, वो एक रूप से दूसरे रूप में ट्रांसफर होती रहती है। इसी तरह से संवेदनशील ऊष्मा है वो गुप्त ऊष्मा में परिवर्तित हो जाती है और गुप्त ऊष्मा है वो संवेदनशील ऊष्मा में परिवर्तित हो जाती है। लेकिन अभी आपके दिमाग में आया होगा कि आखिर ये गुप्त ऊष्मा क्या होती है। चलो जो संवेदनशील सेंसिबल हीट है वो तो हमको समझ में आ गया, जिसको हम सेंस कर सकें, जिसको हम छू सकें, वो तो संवेदनशील ऊष्मा है। लेकिन गुप्त ऊष्मा क्या है फिर? गुप्त ऊष्मा क्या है, चलिए हम आपको बताते हैं गुप्त ऊष्मा के बारे में थोड़ा सा। गुप्त ऊष्मा क्या है, डालिएगा यहाँ पर हेडिंग गुप्त ऊष्मा, जिसको बोलते हैं लेटेंट हीट। लेटेंट हीट वो हीट होती है जो आपको सेंस नहीं कर पाते हैं, जैसे जल बाष्प के अंदर हीट होती है। ओके, जल बाष्प के अंदर क्या होती है, हीट होती है, जिसे आप सेंस नहीं कर सकते, वो उसके अंदर पाई जाती है। लेकिन इसकी डेफिनेशन क्या होती है, तो चलिए हम लोग इसकी एक बार डेफिनेशन देखते हैं। तो देखिए, किसी पदार्थ के अंदर दो अणु पाए जाते हैं, मतलब दो नहीं बहुत सारे अणु पाए जाते हैं, लेकिन दो अणुओं के बीच में एक आकर्षण बल पाया जाता है। अब ये सोचिए, अगर हम आपसे बोले जैसे एक पदार्थ के अंदर बहुत सारे अणु हैं और उनके अणु के बीच की दूरी मान लेते हैं इतनी है, और ए अणु ए है, ए अणु बी है, इनके बीच क्या पाया जाता है, आकर्षण बल पाया जाता है। ओके, क्या पाया जाता है, आकर्षण बल पाया जाता है। ओके, क्या पाया जाता है, इनके बीच में आकर्षण बल पाया जाता है। अब हम आपसे बोलें कि इनके बीच की दूरी बढ़ा दो भाई, हमको अच्छे नहीं लग रहे हैं पास पास है, हमें क्या चाहिए, ये दूर दूर चाहिए। हमें क्या चाहिए, ये दूर दूर चाहिए भाई, हमको पास पास नहीं चाहिए। यानी कि हम आपसे बोले कि इनको इतनी दूर दूर कर दो, अब ए ए है और ए बी है, अब इनके बीच की दूरी है वो क्या हो गई है, बढ़ गई है। ओके, अब इनके बीच की दूरी को बढ़ाने के लिए कैसे बढ़ाएंगे, खींच के बढ़ाएंगे, क्या करेंगे, आपको इनके बीच की दूरी बढ़ाने के लिए ऊष्मा की आवश्यकता होगी। मतलब हम इसको क्या देंगे, हीट देंगे, और हीट देने के बाद हम क्या कर देंगे, इसके अणुओं के बीच की दूरी को बढ़ा देंगे। क्या कर देंगे, बीच की दूरी को बढ़ा देंगे। यानी कि दूरी को बढ़ाने के लिए हमें एक सेपरेट अमाउंट में, ओके, एक निश्चित अमाउंट में हमको ऊष्मा की आवश्यकता होगी। किसकी आवश्यकता होगी, ऊष्मा की आवश्यकता होगी। यानी कि हमें अणुओं के बीच की दूरी को बढ़ाने के लिए जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है उसी ऊष्मा को गुप्त ऊष्मा कहते हैं। ओके, तो जितनी ऊष्मा की मतलब जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होगी उसी ऊर्जा को या फिर उसी ऊष्मा को क्या बोलते हैं, गुप्त ऊष्मा बोलते हैं। समझ गए आप लोग। जैसे अगर हम आपसे पूछें, एक है बर्फ, ओके, एक है बर्फ, ओके, बर्फ है। दूसरा हम आपको एग्जाम्पल दिए जल, तीसरा एग्जाम्पल दिए आपको जल बाष्प, वाटर वेपर। ओके, अब आपको बताना है इनमें से किसके अंदर गुप्त ऊष्मा ज्यादा होगी, किसके अंदर गुप्त ऊष्मा ज्यादा होगी, बर्फ के अंदर, जल के अंदर। पहले बताइएगा इस मतलब जो पहला वाला ऑप्शन है और दूसरा वाला ऑप्शन है, इन दोनों में किसके अंदर गुप्त ऊष्मा ज्यादा होगी, किसके अंदर गुप्त ऊष्मा ज्यादा होगी, एक बार बताइए कमेंट करके, इन दोनों के अंदर किसके अंदर गुप्त ऊष्मा ज्यादा होगी। जैसे यहाँ पर शिप्रा पटेल बोले हैं कि यहाँ पर गुप्त ऊष्मा है वो जल के अंदर ज्यादा होगी, तो एकदम आपका आंसर सही है, जल के अंदर ज्यादा होगी। अब हम आपसे पूछे जल और जल बाष्प में किसकी ज्यादा होगी, तो आप जाहिर सी बात है आराम से बता देंगे जल बाष्प के अंदर ऊष्मा ज्यादा होगी। अब कैसे, आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से बताते हैं। देखिए जो बर्फ है उसके बीच में आपको देखने को मिलेगा कि अणुओं की संख्या क्या होगी भाई, पास पास में होगी, क्योंकि ये किस अवस्था में है, ठोस अवस्था में है। अब हम इसके बीच की दूरी है वो वृद्धि करना चाहते हैं। अब वृद्धि करने के लिए हमें क्या करना होगा, इसे बर्फ से जल में कैसे कन्वर्ट करेंगे, हम इसको तापमान देंगे, मतलब थोड़ा सा गर्म करेंगे। हम इसका क्या करेंगे, थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ा देंगे भाई। जैसे ही हम थोड़ा सा टेम्परेचर इसका बढ़ाएंगे तो थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या होगा कि ये जो बर्फ है वो जल में कन्वर्ट होने लगेगा। जल में कन्वर्ट होने का तात्पर्य क्या है, देखिए अगर हम साधारण मनुष्य से पूछे, आम आदमी से पूछे, तो वो क्या कहेगा, जल है वो, सॉरी बर्फ है वो जल में क्या हो रहा है, परिवर्तित हो रहा है, ओके, बदल रहा है, ओके। लेकिन अगर हम किसी विज्ञान वाले विद्यार्थी से पूछे तो वो भी बोलेगा, वो क्या बोलेगा, वो बोलेगा कि बर्फ है और जल है, उनके बीच में बस क्या हो रहा है, बर्फ के अंदर अणुओं की बीच की दूरी है वो बढ़ रही है, जिससे क्या हो रहा है, बर्फ है वो जल में परिवर्तित हो जा रहा है। जल में परिवर्तित होने का कारण क्या है, यहाँ पर जल में परिवर्तित होने का कारण है उनके बीच की दूरी है, अणुओं के बीच की दूरी है भाई वो थोड़ा बदल रहा है, जिससे ठोस है वो तरल अवस्था में आ जा रहा है। तो आपने देखा कि ये क्या हुआ, ठोस से तरल अवस्था में आ गया, मतलब जल में आ गया, मतलब यहाँ पर अणुओं की संख्या क्या हो जाएगी, थोड़ी ज्यादा हो जाएगी। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये अणुओं की संख्या कैसे परिवर्तित हुई, ये अणुओं की संख्या क्यों परिवर्तित हुई, क्योंकि यहाँ पर हम इनके बीच में क्या आ गया, एक आपको देखने को मिलेगा तापमान आ गया, मतलब ऊष्मा आ गई। लेकिन किस रूप में ऊष्मा आई, लेटेंट हीट के रूप में। ओके, तो आपको देखने को मिलेगा जल के अंदर क्या आ गया, लेटेंट हीट आ गया। अब आप देखेंगे यही जल जब जल बाष्प में परिवर्तित होगा, मतलब इसके बीच की दूरी अब क्या हो जाएगी, और ज्यादा हो जाएगी, तो फिर से क्या होगा, तापमान है, तापमान क्या है जिसे आप सेंस कर सकते हैं, यानी कि तापमान को आप महसूस कर सकते हैं, तो आपको देखने को मिलेगा कि वो क्या है, एक सेंसिबल हीट है, और सेंसिबल हीट है वो किसमें बदल जाएगी, लेटेंट हीट में बदल जाएगी। यानी कि जल बाष्प के अंदर लेटेंट हीट और ज्यादा पाई जाती है। यानी कि अब देखिए जब जल है वो किस में बदला? जल बाष्प में बदला, जल बाष्प में बदला। जल है वो क्या हुआ? जल बाष्प में बदला। ओके, तो ये क्या हुआ? अवस्था परिवर्तन हुआ, अवस्था परिवर्तन हुआ। ओके, अब देखिए इस अवस्था परिवर्तन के समय क्या हुआ, इस अवस्था परिवर्तन के समय क्या हुआ, तापमान है वो किस में बदल गया आपको देखने को मिलेगा। ऊष्मा है, ऊष्मा किस में परिवर्तित हो गई? लेटेंट हीट में परिवर्तित हो गई। तो आपको देखने को मिलेगा अवस्था परिवर्तन में क्या हुआ, आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर जो संवेदनशील ऊष्मा थी, संवेदनशील ऊष्मा थी वो किस में बदल गई? वो बदल गई गुप्त ऊष्मा में। किसमें बदल गई? गुप्त ऊष्मा में बदल गई। ओके, इसी तरह से जब जल बाष्प है वो जल में बदलेगा तो आपको देखने को मिलेगा गुप्त ऊष्मा किसमें बदलेगी? संवेदनशील ऊष्मा में परिवर्तित होगी। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो आपको दिखाते हैं। तो देखिए यानी कि इसका तात्पर्य क्या हुआ, संवेदनशील ऊष्मा है, संवेदनशील ऊष्मा है वो किसमें परिवर्तित हो सकती है? गुप्त ऊष्मा में, गुप्त ऊष्मा में परिवर्तित हो सकती है। लेकिन गुप्त ऊष्मा में कब परिवर्तित होती है? अवस्था परिवर्तन के समय। जब पदार्थ है वो अपनी अवस्था में परिवर्तन करता है, यानी कि पदार्थ है वो क्या करता है, अपनी अवस्था में परिवर्तन करता है, तब संवेदनशील ऊष्मा गुप्त ऊष्मा में बदल सकती है। जैसे जल है जल बाष्प में बदल रहा है, बर्फ है वो जल में बदल रहा है, इस तरह से। और इसी तरह से गुप्त ऊष्मा भी बदल सकती है संवेदनशील ऊष्मा में। कब बदलेगी? ये भी बदलेगी अवस्था परिवर्तन के समय। कब बदलेगी? अवस्था परिवर्तन के समय। इसका एग्जाम्पल देखते हैं कि कब गुप्त ऊष्मा है वो संवेदनशील ऊष्मा में बदलती है। तो देखिए जब जल बाष्प होती है, जल बाष्प होती है तो जल बाष्प होती है तब इसमें संघनन की प्रक्रिया होती है। क्या होती है? संघनन की प्रक्रिया होती है। संघनन की प्रक्रिया आपको देखने को मिलेगा। जब संघनन की प्रक्रिया होती है तो संघनन की प्रक्रिया के द्वारा, संघनन की प्रक्रिया के द्वारा जल बाष्प किसमें बदलता है? जल में बदलता है। किसमें बदलता है? जल में बदलता है। जब जल में बदलता है तो जल बाष्प जब जल में बदल रही होती है तब उसके अंदर जो गुप्त ऊष्मा पाई जाती है वो उससे बाहर निकलती है। और किस रूप में निकलती है? वो निकलती है सेंसिबल हीट के रूप में। किस रूप में? सेंसिबल हीट के रूप में निकलती है। इस कारण ही क्या होता है, हमारे वायुमंडल का तापमान बढ़ जाता है। क्या होता है, हमारे वायुमंडल का तापमान है वो बढ़ जाता है। ओके, तो ये आपको देखने को मिलेगी। ओके, तो देखिए आपको एक मिनट दिखाते हैं यहाँ पर, जैसे क्या होता है, ये क्या है आपको देखने को मिलेगा इस तरह से, ये जल की सतह है। ओके, और ये क्या है, मानते हैं इस तरह से स्थल है। ओके, अब देखिए जब जल की सतह का तापमान थोड़ा थोड़ा बढ़ता है तो जल बाष्प है वो ऊपर जाता है। ओके, जल बाष्प है, बाष्प है मतलब, या फिर जल बाष्प जो भी लिख लीजिए, बाष्प है वो क्या जाता है, ऊपर जाता है। जब बाष्प ऊपर जाता है तब आप देखेंगे हल्के हल्के इसके टेम्परेचर में कमी आती है। टेम्परेचर में कमी आने के कारण ऊपर जाने पर जल बाष्प है ये बादलों के रूप में बदल जाती है और यही बादलों में संघनन की प्रक्रिया होती है। मतलब बादल कैसे बनते हैं, इस तरह से बनते हैं। देखिए हम ड्राइंग भी बनाना सीख रहे हैं आप लोगों के लिए। तो देखिए ये बादल बनते हैं। बादल कब बनते हैं, जब संघनन की प्रक्रिया होती है। ओके, संघनन की प्रक्रिया होती है। और संघनन की प्रक्रिया में क्या होता है, संघनन की प्रक्रिया में आपको देखने को मिलेगा बाष्प है वो किसमें बदलती है, जल में बदलती है, जल में बदलती है। और बाष्प के अंदर क्या पाया जाता है, लेटेंट हीट पाया जाता है। ओके, और फिर जब जल बनता है तो इस समय इस प्रक्रिया के दौरान लेटेंट हीट है वो सेंसिबल हीट में परिवर्तित होती है। इसी कारण हमारे ऊपर जब बारिश होती है तो ऊपर के वायुमंडल में तापमान बढ़ने लगता है। ऊपर का तापमान आपको देखने को मिलेगा ज्यादा अपेक्षाकृत पाया जाता है, पृथ्वी की सतह के करीब होता है वहां पर थोड़ा सा कम पाया जाता है, लेकिन ऊपर आप जाएंगे ज्यादा पाया जाता है। क्यों? क्योंकि लेटेंट हीट है वो सेंसिबल हीट में कन्वर्ट होती रहती है, कन्वर्ट होती रहती है। और इसी कारण आप लोग देखेंगे ये जो सेंसिबल हीट होती है और ये प्रक्रिया बहुत तेज जब संघनन की होती है, इसी कारण आपको देखने को मिलेगा विद्युत गर्जन होता है, जिसको आप लोग लाइटनिंग के नाम से जानते होंगे या फिर विद्युत गर्जन के नाम से जानते होंगे। तो इसी कारण बिजली चमकती है, बिजली चमकती है। ओके, तो देखिए बिजली चमकने का एक कारण ये भी होता है। और दूसरा कारण क्या होता है, आप देखेंगे जब ठंडा मतलब एक बादल और दूसरा बादल आपस में घर्षण करते हैं तो घर्षण के कारण भी लाइटनिंग होती है। तो लाइटनिंग के बहुत सारे कारण आपको देखने को मिलेंगे। ओके, चलिए हम लोग आते हैं इस प्रक्रिया के ऊपर, वर्षा की प्रक्रिया के ऊपर एक बार आते हैं कि आखिर ये प्रक्रिया कैसे होती है, जिससे आप लोग एक छोटा सा टॉपिक यहाँ पर समझ जाएं। ओके, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। ओके, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक्चुअली आगे क्यों नहीं जा रहे हैं आप लोगों को? देखिए यहाँ तक सब कुछ क्लियर हुआ। एक टाइम कितना हो गया, एक्चुअली हमारे पास वॉच नहीं है।
8:11 हुए। देखिए यहाँ तक आप लोगों को सब कुछ क्लियर हुआ बताइएगा, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए अब हम लोग थोड़ा सा आगे समझने का प्रयास करते हैं। देखिए जब भी हम लोग बात करते हैं बारिश होती है, बारिश में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन आखिर ये बारिश कैसे होती है थोड़ा सा ये भी समझ लिया जाए कि बारिश कैसे होती है, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। ओके, फिर हम लोग थोड़ा सा ऊष्मा के बारे में बात करेंगे कि ऊष्मा है वो कैसे ट्रांसफर होती है। तो देखिए जब बारिश की प्रक्रिया की बात करें, इस प्रक्रिया की बात करें तो देखिए इसकी जो प्रक्रिया होती है वो आपको देखने को मिलेगा 3 चरणों में समानता होती है। कितने चरणों में होती है? वर्षा की जो प्रक्रिया होती है वो समानता 3 चरणों में होती है। देखिए जो प्रथम चरण होता है, आरंभिक चरण होता है, उसमें कुछ दशाओं का होना अनिवार्य होता है। प्रारंभ मतलब ये जो बाष्पीकरण की प्रक्रिया है, यहाँ पर लिख लीजिए, बाष्पीकरण की जो प्रक्रिया है इसको प्रारंभ होने के लिए कुछ दशाओं का होना आवश्यक है, कुछ दशाओं का होना आवश्यक है। देखिए कुछ दशाओं का होना आवश्यक है, वो कौन सी दशाएं हैं? तो उसमें एक प्रमुख दशा होती है कि जल की सतह का तापमान है वो वायु से ज्यादा होना चाहिए। ओके, जल की सतह का तापमान, जल की सतह का तापमान, सतह का तापमान है वो ज्यादा होना चाहिए। किससे ज्यादा होना चाहिए? आपको देखने को मिलेगा वायुमंडलीय सतह से, यानी कि वायुमंडल से ज्यादा तापमान होना चाहिए जल की सतह का, तभी क्या होगा, ये बाष्पीकरण की जो प्रारंभिक प्रक्रिया है वो प्रारंभ होगी बाष्पीकरण की प्रक्रिया में। ओके, तब आपको ये देखने को मिलेगा। ओके, अब देखते हैं जब बाष्पीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है तो प्रारंभ होने के बाद आपको देखने को मिलेगा प्रक्रिया के दौरान क्या होता है। ओके, तो हम लोग देखते हैं प्रक्रिया के दौरान क्या होता है। प्रक्रिया के दौरान देखिए, प्रक्रिया के दौरान क्या होता है, प्रक्रिया के दौरान जो जल की सतह के अंदर ऊष्मा पाई जाती है वो ट्रांसफर होती है जल वाष्प के रूप में कहाँ, वायुमंडल में। यानी कि जब टेम्परेचर है वो जल की सतह से जाता रहेगा, हमेशा कॉन्टिन्यूसली जाता रहेगा वायुमंडल में, तो आपको देखने को मिलेगा कि एक समय ऐसा आता है कि जो सतह का तापमान और वायुमंडल के जो तापमान होता है वो दोनों क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। फिर बाष्पीकरण की प्रक्रिया होती है वो रुक जाती है। तो देखिए बाष्पीकरण की प्रक्रिया के दौरान क्या होता है, जल का जल होता है वो परिवर्तित होता है जल बाष्प में। किस में परिवर्तित होता है? जल बाष्प में परिवर्तित होता है। ओके, देखिए जब वो जल से जल बाष्प में परिवर्तित होता है तो जल के अंदर आपको देखने को मिलेगा संवेदनशील ऊष्मा होती है, शॉर्ट में लिख देते हैं सेंसिबल हीट होती है। और ये सेंसिबल हीट है ये भी परिवर्तित होती है। कहाँ परिवर्तित होती, मतलब किस रूप में परिवर्तित होती है? जल बाष्प के अंदर लेटेंट हीट के रूप में परिवर्तित होती है। और लेटेंट हीट के रूप में परिवर्तित होकर के जल बाष्प के अंदर ये स्टोर हो जाती है और फिर कहाँ जाती है? जल की सतह से जाने लगती है वायुमंडल की सतह में। ओके, तो इस प्रक्रिया में आप लोग देखेंगे जल की सतह से जल की सतह में तापमान में कमी आने लगती है। ओके, ये आपको देखने को मिलेगा। और ये जल बाष्प है कहाँ जाती है? वायुमंडल में जाती है, जिस कारण आपको देखने को मिलेगा वायुमंडल में, वायुमंडल में लेटेंट हीट के रूप में जाती है। ओके, ये चीज आपको देखने को मिलेगी। इससे क्या होगा, आपको देखने को मिलेगा जल की सतह से जब हमेशा तापमान जाता रहेगा ऊष्मा के रूप में तो वो कहीं ना कहीं कम हो जाएगा ना, तो आपको देखने को मिलेगा अंत में क्या प्रभाव होता है, अंत में प्रभाव जो होता है कि जल की सतह का तापमान और वायुमंडल की सतह का तापमान बराबर हो जाता है। मतलब दोनों सतह का तापमान, दोनों सतह का तापमान है वो क्या हो जाता है, बराबर हो जाता है। और जब बराबर हो जाता है तो बाष्पीकरण की प्रक्रिया है वो क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है। ध्यान रखना है, बाष्पीकरण की प्रक्रिया यहाँ पर समाप्त हो जाती है। आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, बाष्पीकरण की प्रक्रिया है वो कितने डिग्री सेल्सियस पर प्रारंभ होती है? आप लोगों को बताना है कि बाष्पीकरण की प्रक्रिया है वो कितने डिग्री सेल्सियस पर प्रारंभ हो जाती है। अगर नहीं पता है तो जाकर के खोजिए, कहीं से भी खोज करके कल आपको जरूर बताना है। ओके, तो मैक्सिमम लोग इसका आंसर गलत ही करते हैं, लेकिन आप लोगों को एक बार जाकर के देखना है कि बाष्पीकरण की प्रक्रिया कितने डिग्री सेल्सियस पर प्रारंभ हो जाती है। ओके, एक बार और, ओके एक बार और, मतलब एक बार और क्या समझाएं आपको, देखिए डायग्राम के थ्रू समझा देते हैं। ये तो क्या हो गया, हमने यहाँ पर डायग्राम बनाया, अब थोड़ा सा यहाँ पर फ्लो चार्ट के रूप में एक तरह से, सॉरी यहाँ पर फ्लो चार्ट था, अब आपको डायग्राम के रूप में समझाते हैं। ओके, तो अभी जो हम आपको मैप बनाए थे तो वो दोबारा से बना देते हैं। मानते हैं ये जल की सतह का तापमान, प्रक्रिया के द्वारा, ओके, प्रक्रिया के द्वारा नहीं है, प्रक्रिया के दौरान। देखिए प्रक्रिया के दौरान, ओके, प्रक्रिया के दौरान आप बोले कि वहां पर समझा दीजिए। देखिए प्रक्रिया के दौरान क्या होता है तो <clears throat> ये समझिएगा। देखिए ये जल की सतह है, ओके, जल की सतह है और मानते हैं ये स्थल की सतह है और ऊपर क्या है, ये वायुमंडल पाया जाता है। मान लेते हैं ऐसी मतलब कल्पना कर लीजिए, ऊपर क्या है, वायु है, ये क्या है, जल की सतह है, जल की सतह है, ओके, जल की सतह आप लोगों को दिख रही है। देखिए जल की सतह है यानी कि जल की सतह का तापमान ज्यादा होना चाहिए। जल की सतह का तापमान ज्यादा होगा तो क्या होगा, जल है वो जल वाष्प में परिवर्तित होने लगेगा। जब जल है जल वाष्प में परिवर्तित होगा तब प्रक्रिया के दौरान क्या होगा, प्रक्रिया के दौरान देखिए जल के अंदर क्या है, सेंसिबल हीट है, मतलब आप जल को छुएंगे तो आपको पता चल जाएगा ना ये जल गर्म है, ये जल ज्यादा गर्म है, ये जल बहुत गर्म है। और अगर नहीं पता चल रहा है तो पानी गर्म करिएगा, चाय बनाइएगा, फिर उसमें एक उंगली डालिएगा, हमको समझ में आ जाएगा। यानी कि जल के अंदर किस प्रकार की ऊष्मा है आपको देखने को मिलेगी, सेंसिबल हीट है, जिसको आप छू करके बता सकते हैं कि ये जल क्या है, ठंडा है या फिर गर्म है। ओके, तो देखिए जल के अंदर क्या पाई जाती है, ऊष्मा पाई जाती है। अब ये ऊष्मा है, जब ये जल है जल वाष्प में परिवर्तित होगा, किसमें, जल है जल वाष्प में परिवर्तित होगा, तब आप देखेंगे यही सेंसिबल हीट है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगी, लेटेंट हीट में कन्वर्ट हो जाएगी। और लेटेंट हीट को हम बताए थे जिसको महसूस ना किया जा सके, यानी कि जल किसमें परिवर्तित हुआ, जल वाष्प में, और जल वाष्प में परिवर्तित होकर के कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा। तो जब ऊपर जाएगा तो इसी को क्या बोलेंगे, बाष्पीकरण की प्रक्रिया बोलेंगे। यही क्या है, बाष्पीकरण की प्रक्रिया है। और यही बाष्प है, यही बाष्प है, इसमें क्या होगा, संघनन होगा। क्या होगा, संघनन होगा। तो संघनन होने से बादलों का निर्माण होगा। क्या होगा, संघनन होने से बादलों का निर्माण होगा। लेकिन इस जल बाष्प में क्या है, गुप्त ऊष्मा है, मतलब लेटेंट हीट है। ओके, क्या है, लेटेंट हीट है। ओके, अब जब जल है वो संघनन की प्रक्रिया के द्वारा जल है जल बाष्प में बदलेगा, मतलब जल बाष्प है वो जल में बदलेगा, तब आप देखेंगे वायु का तापमान बढ़ जाएगा। इससे वायु के तापमान में इससे वृद्धि होगी। ओके, वृद्धि क्यों होगी, क्योंकि गुप्त ऊष्मा किसमें परिवर्तित हो रही है, पुनः वो संवेदनशील ऊष्मा में परिवर्तित, क्योंकि ऊष्मा कभी भी नष्ट नहीं होती है। ओके, वो चीज आपको देखने को मिलेगी। और इससे क्या निर्माण होगा, बादलों का निर्माण होगा और यही बादल क्या होंगे, रिमझिम झिमझिम बरसेंगे और बरसने के बाद क्या हो जाएगा, ये फिर से समुद्र में पहुंच जाएंगे। और यही क्या है, जल चक्र है भाई। यही क्या है, जल चक्र है कि जब जल है वो जल बाष्प के रूप में जाता है और वर्षा के रूप में पुनः लौट करके आ जाता है। इसी प्रक्रिया को, इसी प्रोसेस को, इसी चक्र को जल चक्र बोलते हैं। ओके, तो ये देखिए एक बेसिक अप्रोच है जो आपका यहाँ पर क्लियर हो गया। अभी देखिए टाइम देखते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। अभी 8:20 हुआ है, बहुत पर्याप्त समय है, अभी आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीजें आपको पढ़ानी है। तो चलिए हम लोग आते हैं ये ऊष्मा का स्थानांतरण की विधि कौन सी होती है। हमने अभी देखा कि जल से ऊष्मा जा रही थी वायुमंडल के अंदर। कहाँ जा रही थी? जल की सतह से ऊष्मा जा रही थी, कहाँ जा रही थी? वायुमंडल में जा रही थी। आखिर ऊष्मा कितने रूप से ट्रांसफर हो सकती है, मतलब इसके स्थानांतरण की कितनी विधियां हो सकती हैं, एक बार हम लोग बात कर लेते हैं, तभी आप लोग इन सभी टॉपिक्स को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। देखिए हम लोग बात करते हैं ऊष्मा के स्थानांतरण, ओके, स्थानांतरण की विधियां, स्थानांतरण की विधियां हम लोग देखते हैं। देखिए अगर हम बात करें ऊष्मा के स्थानांतरण की विधियों की बात करें तो ऊष्मा सिर्फ और सिर्फ आपको देखने को मिलेगा चार रूपों में ट्रांसफर हो सकती है। कितने रूपों में? चार रूपों में ही वो ट्रांसफर होगी। वो कौन से चार रूप हैं, चलिए हम लोग बात करते हैं। देखिए ऊष्मा के स्थानांतरण है वो चार रूपों में हो सकता है। एक विकिरण की प्रक्रिया के द्वारा, एक विकिरण की प्रक्रिया के द्वारा जिसको इंग्लिश में बोलते हैं रेडिएशन। ओके, क्या बोलते हैं इसको? रेडिएशन बोलते हैं। दूसरा आपको देखने को मिलेगा चालन, जिसको बोलते हैं कंडक्शन। क्या होता है? चालन, जिसको बोलते हैं कंडक्शन। ओके, एक आपको देखने को मिलेगा इसमें संवहन, ओके, जिसको बोलते हैं कन्वेक्शन। ओके, और जो चौथा प्रकार होता है जिसको बोलते हैं अभिवहन, अभिवहन बोलते हैं। ओके, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में एडवेक्शन। ओके, देखिए ऊष्मा है वो किस रूप में ट्रांसफर होती है? ट्रांसफर होने के लिए इन चार तरीके से ही वो ट्रांसफर हो सकती है। जैसे हम आपसे बोले कि आपको अपने घर से आपको जाना है लाल बहादुर शास्त्री एकेडमी में, लवासना जाना है, तो लवासना जाने के लिए आपके पास कौन कौन से विकल्प हैं? लवासना जाने के लिए आपके पास एक विकल्प है कि आप जा सकते हैं, रात में सोएंगे आराम से, और रात में सोएंगे और सो करके आप पहुंच जाएंगे कहाँ पर? लवासना में। आपको लगेगा कि हम कहाँ हैं, लवासना में बैठे हैं, और आपको किसी माध्यम की आवश्यकता पड़ी नहीं, आपको किसी माध्यम की आवश्यकता पड़ी तो आपको देखने को मिलेगा कि विकिरण है विकिरण में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, इसमें विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में आपको देखने को मिलेगा। विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में जो हीट है वो ट्रांसफर हो सकती है। जब सूरज से हमारी पृथ्वी की ओर जो ऊष्मा आती है वो विकिरण के रूप में आती है, रेडिएशन के रूप में आती है, और आपको देखने को मिलेगा किस रूप में, विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में। और विद्युत चुंबकीय तरंगों के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, यानी कि निर्वात में भी यहाँ पर ऊष्मा का ट्रांसफर हो सकता है। क्योंकि हमारा ब्रह्मांड कैसा है, ब्रह्मांड आपको देखने को मिलेगा निर्वात है, वहां पर ना वायु पाई जाती है, ना जल पाया जाता है, ना आपको देखने को मिलेगा भूमि पाया जाता है। बीच में बहुत सारा ब्लैंक है, सब कुछ, कुछ नहीं है वहां पर, बीच में क्या है, निर्वात पाया जाता है। तो आपको देखने को मिलेगा वहां से एनर्जी है, अगर किसी माध्यम के सहारे आती तो कभी आ पाती, नहीं आ पाती ना। तो यानी कि जैसे आप लबासना गए, कहाँ सपने में लबासना गए, तो समझ लीजिए कि विकिरण है, ओके, तो क्या है वो विकिरण है उसी प्रकार से, ओके। अब हम लोग बात करते हैं चालन। चालन के माध्यम से कैसे हीट का ट्रांसफर हो सकता है। चालन के द्वारा जब हीट का ट्रांसफर होता है तो वो संपर्क विधि के द्वारा होता है। किस विधि के द्वारा होता है? संपर्क विधि के द्वारा होता है। यानी कि हीट कैसे ट्रांसफर कर रही है, पहले विकिरण में ट्रांसफर कर रही थी, विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में ट्रांसफर कर रही थी, लेकिन चालन में जब ऊष्मा का स्थानांतरण होता है तब उसमें क्या होता है, संपर्क विधि के द्वारा होता है। जैसे कि हमने ये बोतल है, हमने बोतल को छू लिया और छूने से क्या हुआ, हमारा हाथ गर्म हो गया या फिर हमारा हाथ ठंडा हो गया, तब क्या हुई, ऊष्मा स्थानांतरित हो गई हमारे हाथ के अंदर, और इसमें क्या हुआ, संपर्क के कारण हुआ। किस कारण हुआ? ये संपर्क के कारण हुआ, क्योंकि हमने क्या किया, इस बोतल को संपर्क किया, हमने छुआ इसको, तब इसको बोलते हैं कंडक्शन यानी कि चालन। जैसे आप लोगों ने देखा होगा आपके यहाँ कंडक्शन वो होता है जो क्या बोलते हैं उसको, कंडक्शन कुकर होता है। कंडक्शन वो जो आता है बिजली का जो होता है, उस पर हम क्या रखते हैं, कुकर रखते हैं और खाना बना लेते हैं, ओके। जो कंडक्शन होता है वही है, क्योंकि उसके ऊपर उसमें हीट नहीं होती। कभी आपने देखा आपके कंडक्शन में आग जलती है? आग नहीं जलती ना। अगर आग जलेगी तो समझ लीजिए फूक जाएगा, फूक जाएगा तब आग लग सकती है, वैसे आग नहीं लगती है उसमें। उसमें ऊष्मा का ट्रांसफर किस प्रकार से होता है, वो जो कुकर है उसके ऊपर रखा हुआ होता है, जैसे हम आपको बना करके दिखाते हैं, मानते हैं इस तरह से आपका वो क्या है, वही जो कंडक्शन है वो इस तरह से बना हुआ है, और इधर क्या है, विद्युत तार लगा हुआ है किसी सॉकेट के अंदर, और इसके ऊपर इस तरह से आपने क्या रखा, भगोना या कुकर रखा, और इस तरह से भगोना कुकर है और इसमें खाना बना देते हैं। लेकिन यहाँ पर हीट का ट्रांसफर कैसे हो रहा है, हीट का ट्रांसफर यहाँ पर संपर्क विधि के द्वारा हो रहा है, क्योंकि यहाँ की जो सतह है भाई वो इससे टच है, और इसी कारण क्या हो रहा है, ऊष्मा का स्थानांतरण हो रहा है, मतलब इसमें संपर्क विधि के द्वारा।
संपर्क विधि के द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण, ऊष्मा का स्थानांतरण होता है। ओके, तो इसी को बोलते हैं चालन। लेकिन अब संवहन और अभिवहन क्या है? देखिए इसमें भी ऊष्मा का स्थानांतरण होता है, लेकिन इसमें ऊष्मा के स्थानांतरण होता है, इसमें ऊष्मा का जो स्थानांतरण होता है वो आपको देखने को मिलेगा कि ऊष्मा का स्थानांतरण जो होता है वो आपको देखने को मिलेगा कणों के विस्थापन के द्वारा होगा। किसके द्वारा होगा? कणों के विस्थापन के कारण होगा। जैसे कि क्या होगा, एक कण है वो यहाँ का गर्म हो जाएगा, अब वो कण ऐसे टहलते टहलते जाएगा, दूसरी जगह जाएगा, वो वहां का भी तापमान क्या कर देगा, परिवर्तित कर देगा। इसी को बोलते हैं संवहन या फिर अभिवहन। जैसे अभी हम आपको बताए थे जल बाष्प है, जल बाष्प गर्म हुई और क्या हुई, ऊपर उठी। जल बाष्प गर्म हुई और ऊपर उठी, तब हम इसे क्या बोलेंगे, संवहन। इसमें क्या होता है, कणों का विस्थापन होता है, कणों के विस्थापन के कारण, विस्थापन के कारण नहीं, के द्वारा लिख लीजिए, के द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण होता है, ऊष्मा का स्थानांतरण होता है। लेकिन संवहन और विवहन दोनों एक ही प्रक्रिया देखने को मिलेंगे, बस अंतर कितना होता है, जो संवहन होता है वो ऊर्ध्वाधर होता है। ओके, क्या होता है, ऊर्ध्वाधर होता है, मतलब ऊपर नीचे होगा। ओके, जैसे क्या हो रहे हैं, अगर कण है वो ऊपर नीचे विस्थापित कर रहा है तब हम उसे बोलेंगे संवहन। जैसे जल बाष्प है वो गर्म होती है, कहाँ उड़ जाती है, ऊपर उड़ जाती है, और ठंडी होती है वो कहाँ जाती है, नीचे आ जाती है। जब ऊर्ध्वाधर विस्थापन होता है, ओके, तब हम उसे क्या बोलते हैं, संवहन बोलते हैं। लेकिन अगर सोचिए यही विस्थापन है वो क्षैतिज हो, तब हम उसे क्या बोल देंगे, अभिवहन बोल देंगे। क्या बोल देंगे, अभिवहन। यानी कि कण है वो ऐसे ऐसे चल रहा है, कैसे चल रहा है, ऐसे क्षैतिज दिशा में चल रहा है, तब हम इसे क्या बोलेंगे, अभिवहन बोलेंगे। लेकिन यही ऊर्ध्वाधर ऊपर नीचे जाएगा तब हम इसे क्या बोलेंगे, संवहन बोलेंगे। तो बाष्पीकरण की प्रक्रिया किस प्रकार की होती है, संवहन प्रकार की आपको देखने को मिलेगी अगर वायुमंडल शांत है तो। ओके, वायुमंडल शांत है यानी कि हवाएं नहीं चल रही हैं तो क्या होगा, नॉर्मली जल गर्म होगा, गर्म होकर के कहाँ चला जाएगा, सीधे ऊपर चला जाएगा, और ऊपर जाएगा तो इस प्रक्रिया को हम क्या बोलेंगे, संवहन की प्रक्रिया बोलेंगे। और इसी से बना संवहनीय वर्षा। क्या बना इसी से, संवहनीय वर्षा। क्योंकि आप देखेंगे जो जल होता है यहाँ पर जल होता है, जल गर्म होता है और शांत वातावरण होता है, तो जल गर्म होकर के जल वाष्प में परिवर्तित होकर के ऊपर जाता है और वर्षा होती है। और इस प्रकार के ऊर्ध्वाधर ऊष्मा के स्थानांतरण को ही क्या बोलते हैं, संवहनीय वर्षा। क्या बोलते हैं, संवहनीय वर्षा बोलते हैं। लेकिन आप सोचिए ठंडी हवाएं चल रही हैं, शीत लहर चल रही है, तो शीत लहर के कारण क्या हो रहा है, तापमान का विस्थापन हो रहा है, स्थानांतरण हो रहा है। यानी कि आपने देखा कि जो कहते नहीं है कि अभी जो हवा चल रही है वो पश्चिम से चल रही है, पछुआ हवा चल रही है। पछुआ हवा चलने के कारण क्या हुआ, ठंडी बढ़ गई है भाई, क्योंकि पहाड़ों से क्या आ रही है, हवा आ रही है, और पहाड़ों से हवा आने के कारण क्या हो गया भाई, टेम्परेचर में परिवर्तन आ गया। यानी कि हवा क्या कर रही है, उस तापमान को अपने साथ लेकर के आ रही है, तो इसको क्या बोलेंगे, अभिवहन बोलेंगे। ओके, तो देखिए एक हमने बेसिक आपको अप्रोच बता दिया। एक बार फ्लो चार्ट दिखा दीजिए। ओके, एक बार फ्लो चार्ट दिखा दें, ये आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाएगा, आप परेशान मत होइए, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा। ओके, आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आप वहां पर दोबारा से कर लीजिए जाकर के। चलिए हम सबसे पहले आपको रेडिएशन के बारे में बहुत अच्छे से समझाते हैं। ओके, पहले हम विकिरण के बारे में बहुत अच्छे से देखते हैं, फिर चालन के बारे में आपको बताएंगे, फिर संवहन के बारे में बताएंगे, फिर अभिवहन के बारे में बताएंगे। एक बेसिक फ्रेमवर्क तो हम आपको प्रोवाइड करा दिए। टाइम कितना बचा है, अभी आधा घंटा है हमारे पास में, बहुत पर्याप्त समय है। तो देखिए आप लोग सोच रहे होंगे कि अभी कितना पकाएंगे सर, ज्यादा नहीं पकाएंगे, थोड़ा सा और पक लीजिए, अभी खाना पकाना बाकी है, अभी हमें भी खाना पकाना बाकी है। ओके, तो आपको ज्यादा नहीं पकाएंगे, अभी जा करके दाल चावल पकाएंगे जा करके, फिर उसको मौत से खाएंगे। ओके, तो देखिए अगर हम यहाँ पर बात करें विकिरण की, ओके, तो विकिरण के द्वारा अगर ऊष्मा के स्थानांतरण की बात करें, हीट के ट्रांसफर की, मतलब स्थानांतरण की, ओके, तो चलिए इसके हम स्थानांतरण को एक बार देखते हैं। तो देखिए विकिरण के द्वारा अगर हम ऊर्जा के स्थानांतरण की बात करें तो यहाँ पर ऊष्मा का स्थानांतरण, ऊष्मा का स्थानांतरण आपको देखने को मिलेगा विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में होता है, जिसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बोलते हैं इंग्लिश में। ओके, विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में, ओके, विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में यहां पर आपको देखने को मिलेगा ऊष्मा का स्थानांतरण होता है। आखिर ये तरंग आ गया, मतलब अभी हम पढ़ रहे थे तापमान, तापमान से निकला हीट, अब हीट पढ़ते पढ़ते अब बीच में आ गया तरंग, ये वेव आ गया बेचारा अब बीच में। ओके, अब हम लोग देख लेते हैं, इस बेचारे वेव को भी समझ लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। आपको चलिए बताते हैं तरंगों के माध्यम से कैसे ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है। तो देखिए अगर हम वेव की बात करें तो आपको देखने को मिलेगा अगर तरंगों के रूप में ऊष्मा के स्थानांतरण है वो दो रूपों में होता है। एक आपको देखने को मिलेगा आंतरिक तरंगे आपको देखने को मिलेंगी, एक क्या देखने को मिलेंगी, यांत्रिक तरंगे, यांत्रिक तरंगे आपको देखने को मिलेंगी। ओके, तरंगे कितने प्रकार की होती हैं, एक आंतरिक तरंगे होती हैं, दूसरी जो तरंगे आपको देखने को मिलेंगी वो कौन सी होती हैं, विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं। कौन सी होती हैं, विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं। ओके, अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, तरंगों की बात कर रहे हैं। तरंगे कितने प्रकार की होती हैं, दो प्रकार की होती हैं, एक यांत्रिक तरंगे होती हैं, दूसरा विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं। यांत्रिक तरंगे हैं, इनमें आपको देखने को मिलेगा कणों के कंपन के द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण होता है। यांत्रिक तरंगों में क्या होता है, कणों के कंपन के द्वारा, कणों के कंपन के द्वारा, कंपन के द्वारा ऊर्जा का या फिर ऊष्मा का स्थानांतरण होता है, स्थानांतरण होता है। ओके, तो ये चीज आपको देखने को मिलती है। मतलब इसमें क्या हो रहा है, इसमें जो कण हैं, कण एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा रहे हैं, बल्कि क्या हो रहा है, कणों के अंदर कंपन हो रहा है, वाइब्रेशन हो रहा है, यानी कि वाइब्रेशन के द्वारा यहाँ पर हीट है वो ट्रांसफर हो रही है। किस रूप में हीट ट्रांसफर किस रूप में हो रही है, कणों के कंपन के कारण हो रही है। और एक कणों का कंपन कितने प्रकार का हो सकता है, तो अगर हम आपसे बोले कि आप कितने तरह से उछल सकते हैं, तो आप देखेंगे या तो आप ऊपर नीचे उछलेंगे या फिर आगे पीछे चलेंगे। इसके अलावा भी कोई दिशा में आप लोग चलते हैं नहीं, या तो फिर आप आगे पीछे चलते हैं या फिर आप क्या कर सकते हैं, ऊपर नीचे कूद सकते हैं। ओके, तो देखिए इसी तरह से तरंगे भी होती हैं। तरंगे हैं वो दो रूपों में आपको देखने को मिलेगा, या तो वो ऊर्ध्वाधर होंगी, मतलब ऊपर नीचे आपकी तरह कूदेंगी, या फिर वो क्या करेंगी, वो भी आगे पीछे जाएंगी। ओके, तो दो तरह की यांत्रिक तरंगे होती हैं। तो चलिए यांत्रिक तरंगों के बारे में देख लेते हैं। नेक्स्ट पेज पे आपको यांत्रिक तरंगों के बारे में बताते हैं, यहाँ पर जगह थोड़ी सी कम है। ओके, देखिए, लेकिन यांत्रिक तरंगों से पहले आपको यहाँ पर ही बता देते हैं, क्योंकि ये विद्युत चुंबकीय तरंग बहुत छोटा सा ही है। विद्युत चुंबकीय तरंग है, इसमें कणों के कंपन की आवश्यकता नहीं होती है, कणों की आवश्यकता ही नहीं होती है, मतलब इसमें माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। ओके, और विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में ही आपको देखने को मिलेगा। सूरज से जो ऊष्मा आती है पृथ्वी तक वो इसी रूप में आती है, विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में ही आती है, इसी माध्यम से आती है। क्योंकि आपको देखने को मिलेगा हमारा अंतरिक्ष है वो क्या है, बीच बीच में आपको निर्बाध देखने को मिलेगा, कहीं कहीं पर आपको देखने को मिल जाएंगे कि जो ग्रह हैं, उपग्रह हैं, क्षुद्र ग्रह हैं, वो चीजें देखने को मिलेंगी, लेकिन बीच में क्या है, कुछ नहीं है, हवा पानी कुछ नहीं वहां पर पाया जाता है। ओके, तो वहां पर कैसे आएगा, तो वहां पर आपको देखने को मिलेगा माध्यम नहीं होता, यानी कि निर्वात में भी हीट का ट्रांसफर हो जाएगा विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में। दिमाग में एकदम बिठा लीजिए, कोई भी पूछे शॉर्ट वेव रेडिएशन है वो किस रूप में आता है तो बता दीजिएगा एकदम आंखें बंद करके। ओके, चलिए अब हम लोग देखते हैं यांत्रिक तरंगों के बारे में। तो यांत्रिक तरंगे जो आपको देखने को मिलेंगी वो कितनी प्रकार की होती हैं, हमने आपको बताया। यांत्रिक तरंगे अभी हम आपको बता रहे थे दो प्रकार की हो सकती हैं कंपन के आधार पर। किस आधार पर? कंपन के आधार पर ये दो प्रकार की हो सकती हैं। एक आपको देखने को मिलेगा कंपन है वो कैसा होगा, ऊपर नीचे होगा। तरंगों में कंपन कैसा होगा, ऊपर नीचे होगा। ओके, कैसे होगा, ऊपर नीचे। तरंगों का कण है भाई, मान लेते हैं कण है, कैसे हो रहे हैं, ऐसे ऊपर नीचे हो रहे हैं, ऐसे करके हो रहे हैं। ओके, या फिर जो इसके कण है वो कैसे हो सकते हैं, आगे जाएंगे भाई, फिर पीछे आएंगे भाई, फिर आगे जाएंगे भाई, फिर पीछे आएंगे। मतलब यहाँ पर कण है कैसे जा रहे हैं, आगे पीछे जा रहे हैं। ओके, जब मानते हैं अगर तरंग की दिशा इस तरफ है तब, ओके, तो यानी कि कण कैसे जा रहे हैं, आगे जा रहे हैं भाई, कण आ रहे हैं पीछे, यानी कि आगे पीछे जा रहे हैं इस तरह। और यहाँ पर भी तरंग की दिशा क्या है, इधर है, लेकिन यहाँ पर क्या कर रहे हैं, ऐसे ऊपर नीचे हो रहे हैं। ओके, क्या हो रहे हैं, ऊपर नीचे हो रहे हैं। तो ये डायग्राम कैसे बनता है, ये वाला डायग्राम कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। ओके, इस तरह से कुछ आपको डायग्राम ये वाला देखने को मिलेगा। देखिए इसी तरंग को क्या बोलते हैं, आपको दिखाते हैं। इसी तरंग को क्या बोलते हैं, जब कणों के अंदर जो कंपन होता है वो ऊर्ध्वाधर होता है। लिख लीजिए यहाँ पर कणों का कंपन कैसा है, ऊर्ध्वाधर कंपन है। ओके, और यहाँ पर कैसा कंपन है, वो क्षैतिज कंपन है, क्षैतिज कंपन है। मतलब क्या कर रही है भाई, आगे पीछे जा रहे हैं। अगर ऊर्ध्वाधर कंपन होता है यांत्रिक तरंगों के अंदर, तो ऐसी यांत्रिक तरंगों के लिए नाम दिया गया है अनुप्रस्थ तरंग, अनुप्रस्थ तरंग या फिर अनुप्रस्थ यांत्रिक तरंग भी इसको बोलते हैं। इंग्लिश में इसको बोलते हैं ट्रांसवर्स वेव, ट्रांसवर्स वेव के नाम से इसको जानते हैं। ओके, अब देखिए अगर यांत्रिक तरंगों के अंदर जो कंपन है वो आगे पीछे होता है, आगे पीछे होता है, तब हम उसके लिए क्या बोलेंगे, अनुदैर्ध्य तरंग बोलेंगे, अनुदैर्ध्य तरंग। देखिए जो उछलते हैं, ज्यादा ऊपर नीचे उछलते हैं, वो तो भाई क्या होते हैं, उनके अंदर पेशेंस नहीं होता है। लेकिन क्या होते हैं, जैसे कि जो आगे पीछे सिर्फ चल रहे हैं भाई, तो क्या हो रहे हैं, उनके अंदर पेशेंस बहुत है भाई, पेशेंस क्या है, भर भर करके है, तो उन्हें क्या कहते हैं, अनुदैर्ध्य। मतलब इसके पास धैर्य ज्यादा है भाई, यानी कि आगे पीछे ही चल रहा है भाई, ऊपर नीचे नहीं उछल रहा है, ऊपर नीचे उछलेगा तो इसके पास धैर्य नहीं। तो इस तरह से याद कर सकते हैं, इसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल। ओके, लॉन्गिट्यूडनल। ओके, ये चीज आपको देखने को मिलेगी। ओके, देखिए अगर हम बात करें, यहाँ पर दो तीन चीजें हैं जो चीज आपको अच्छे ध्यान रख लेनी है। वेव का अगर एक बार हम आपको डायग्राम दिखाते, जैसे क्या है, तरंग इधर जा रही है, अब देखिए इस तरह से आपको देखने को मिलेगा कुछ इस तरह से। ओके, अब देखिए यहाँ पर कुछ चीजें हैं जो महत्वपूर्ण है, जो अभी आपको काम आएंगी आगे, जैसे जैसे हम पढ़ाएंगे आपको भूकंप पढ़ाएंगे तो भूकंप में कभी काम आएंगे, और आपको बहुत जगह यहाँ पर ये इन चीजों की जरूरत पड़ने वाली है। तो देखिए यहाँ पर आप देखिए, यहाँ से एक जो तरंग है वो क्या कर रही है, इस तरह से चल रही है। ओके, तो देखिए एक इसने अपना साइकिल पूरा किया, यहाँ से स्टार्ट हुई तो यहाँ तक जब आई तो ये क्या है, एक साइकिल है। यही साइकिल को क्या बोलते हैं, तरंग दैर्ध्य बोलते हैं। और इसको आपको देखने को मिलेगा यहाँ से यहाँ तक की दूरी है। दूसरे कलर से आप लोगों को दिखाते हैं, एक सेकेंड। यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है इसी को बोलते हैं तरंग दैर्ध्य। क्या बोलते हैं, तरंग दैर्ध्य बोलते हैं। और इस तरह से इसको लैम्डा से दिखाते हैं। यानी कि अगर हम बोले तरंग दैर्ध्य क्या है, तो आपको देखने को मिलेगा कि जो ये तरंग दैर्ध्य क्या है, कंपन है, जो एक कंपन हो रहा है उसके बीच की दूरी को दिखाता है। किसको दिखाता है, दूरी को दिखाता है। ये क्या है, उसकी दूरी। ओके, तो ये चीज आपको देखने को मिलेगी। तो लिख लीजिए यहाँ पर लैम्डा बराबर क्या है, तरंग दैर्ध्य। ओके, तरंग दैर्ध्य आपको देखने को मिलेगा। इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, वेव लेंथ बोलते हैं। ओके, क्या बोलते हैं इसको, वेव लेंथ इसको बोलते हैं। ओके, तो देखिए जैसे जैसे अभी देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के बारे में भी आपको पढ़ाएंगे। देखिए जैसे जैसे आपको देखने को मिलेगा ये तरंग दैर्ध्य है ये कम होती चली जाएगी। ओके, जैसे जैसे कम होती चली जाएगी वैसे वैसे आपको देखने को मिलेगा इसकी प्रतिवेदन क्षमता है वो बढ़ती चली जाती है। क्या होती है, बढ़ती चली जाती है। और वहीं आपको देखने को मिलेगा कि F होता है फ्रीक्वेंसी।
F क्या है? फ्रीक्वेंसी। यहाँ पर एक शब्द और है जो आपके बहुत काम का है, F। ये क्या है? फ्रीक्वेंसी है। फ्रीक्वेंसी हम किसे बोलते हैं? तो एक सेकंड में लिख लीजिए, एक सेकंड में जो तरंग के द्वारा किए गए कंपनों की संख्या को बोलते हैं। एक सेकंड में तरंग है वो कितने बार कंपन की है उसी को बोलते हैं, F से दर्शाते हैं, यानी कि फ्रीक्वेंसी से दर्शाते हैं। फ्रीक्वेंसी क्या है? एक सेकंड के अंदर तरंग कितनी बार कंपन कर गई, यानी कि जैसे जैसे कंपन की संख्या बढ़ेगी वैसे वैसे तरंग दैर्घ्य कम होती जाती है। ओके, जैसे जैसे जो इनकी जो कंपनों की संख्या है वो बढ़ेगी तो जाहिर सी बात है इनके बीच की दूरी है वो कम होती चली जाती है। और जैसे जैसे आप देखेंगे तरंग दैर्घ्य कम होगी और या फिर हम बोले फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी तो इसकी प्रतिवेदन क्षमता भी बढ़ती चली जाती है। प्रतिवेदन क्षमता बढ़ेगी यानी कि आपके अंदर अगर ऐसी कोई तरंग आपके अंदर से गुजर गई जिसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है तो आपके जेनेटिक में परिवर्तन कर देगी, और जेनेटिक में परिवर्तन कर देगी तो आपके बच्चे कैसे होंगे? लूले लंगड़े पैदे होंगे और वो क्या होंगे? बेकार होंगे, और आपके अंदर भी बहुत सारी अनुवांशिक बीमारियां आपके अंदर आ जाएंगी। तो देखिए लिख लीजिए आगे, जो यहाँ पर जो लैम्डा होता है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है फ्रीक्वेंसी के। ओके, फ्रीक्वेंसी के क्या होता है? व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसका तात्पर्य क्या हुआ? ओके, जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी वैसे वैसे तरंग दैर्घ्य है वो कम होती चली जाएगी और इससे प्रतिवेदन क्षमता बढ़ती है। ओके, तो लिख लीजिए, एक आपको मैप दिखाते हैं इस तरह से। अगर कोई तरंग है, ओके, तो देखिए अगर उस तरंग की ऐसे वेव लेंथ बहुत ज्यादा है, लेकिन जैसे जैसे वेव लेंथ देखिए इस तरह से वेव लेंथ बहुत कम होती जा रही है, देखिए वेव लेंथ इस तरह से कम होती जा रही है। तो जैसे जैसे हम इधर से इधर के लिए जा रहे थे तो यहाँ पर क्या हो रहा है, बीच की दूरी कम होती जा रही है। यहाँ पर एक्चुअली हमारा एक हैंग कर गया, ये तो बहुत गड़बड़ हो गया। एक्चुअली जो पीपीटी जो पीडीएफ आप लोगों को मिल नहीं पाएगी, एक्चुअली हमारे कंप्यूटर हैंग कर गया था। अब ये तो जो भी आपको पढ़ाए थे वो सब यहाँ पर जो भी पढ़ाए थे हम वाइट मतलब जो बोर्ड पर वो तो सब डिलीट हो चुका है। अब आप लोगों ने अगर नोट्स बनाए हैं तब आप लोग पीडीएफ बना करके जरूर सेंड कर दीजिएगा। अरे एक्चुअली आ तो गया है, बनाया है आपने नोट्स? ओके, एक मिनट रुकिए, हो सकता है ओपन हो जाए, कुछ बोल रहा है। एक्चुअली ये हैंग कर गया था, कुछ हो गया था बेचारे में, लगता है क्लास नहीं चल पाएगी क्या। आप लोगों के लिए वैसे क्लास समझ में आई, कोई भी डाउट है जब तक आप लोग कमेंट करिएगा और बताइएगा, जो भी डाउट है आपके छोटे बड़े वो सब आपके क्लियर किए जाएंगे यहाँ पर। और अभी हम आगे देखेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के बारे में, जिसमें आपको समझ में आएगा किस तरह से तरंग होती है, कौन कौन सा नाम होता है। ओके, वैसे चलिए सारे पेज आ गए हैं हमारे पास में, थोड़ा खुशकिस्मत है आज हम, आप लोगों के लिए पीडीएफ मिल जाएगी। एक्चुअली ये फिर से अभी हैंग कर रहे हैं, एक मिनट इसको पहले इंपोर्ट कर लेते हैं, वरना आप लोगों के लिए पीडीएफ हम प्रोवाइड नहीं करा पाएंगे। एक सेकंड बस लगेगा, फिर आप लोगों को पढ़ाते हैं, वरना क्या हो जाएगा जो भी पढ़ाया है वो सारी मेहनत यहाँ पर बेकार चली जाएगी। इसको सेव कर लेते हैं, बस एक सेकंड लगेगा सेव होने में। ये पीडीएफ आप लोगों के लिए सेंड कर दी जाएगी और जो भी आपके छूट गया है बीच में नोट करते वक्त कुछ भी, वो आप लोग आराम से नोट कर सकते हैं, कोई भी समस्या वाली बात नहीं है। ओके, आपने नोट्स बनाए हैं, बहुत अच्छी बात है। बस एक सेकेंड रुक जाइए। देखिए कंप्यूटर है ना, वो धोखा भी दे सकता है कभी कभार, तो आप लोग तुरंत नोट्स बना लिया करिए, जो भी इंपॉर्टेंट चीजें आप लोगों के लिए बताते हैं। ओके, चलिए हम लोग कल ही क्लास को स्टार्ट करते हैं क्योंकि अब टाइम भी हो चुका है, अभी ये पता नहीं कितना टाइम लेगा। हम लोग कल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम से कल स्टार्ट करेंगे क्लास को, और फिर हम आगे जो मेन टॉपिक है उस पर जंप कर जाएंगे। ओके, तापमान क्योंकि वहां से स्टार्ट हो जाएगा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है वही सिर्फ हमारा बचा है। ओके, वैसे 15 मिनट में आपका कवर हो जाता, फिर आपका मेन टॉपिक तापमान स्टार्ट होता वहां से, लेकिन अभी हम क्लास को यहाँ पर ही ओवर कर देते हैं। एक्चुअली चल गया क्या? ओके, एक मिनट आप लोग जाइएगा मत, एक मिनट आप लोग जाइएगा मत, बता देते हैं यहाँ पर। एक मिनट आप लोग जाइएगा मत। और जिन लोगों ने मतलब ये वीडियो अगर यूट्यूब पर पड़ती है, क्योंकि इसको हमने रिकॉर्ड कर लिया है, हो सकता है फर्स्ट वीडियो हम सिर्फ यूट्यूब पर डाल दें, तो जिन लोगों ने एडमिशन नहीं लिया है वो लोग एडमिशन ले लें, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। देखिए क्लासेस हैं, कितनी ज़्यादा बेहतरीन क्लासेस आप लोगों की चल रही हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस क्लास को ज्वाइन करिए और अपने साथ में जो लोग हैं उन लोगों को भी जोड़िएगा, तो हमें भी अच्छा लगता है। ये देखिए वेव लेंथ हमारी बेचारी मिट गई, यहाँ से दोबारा से इसको बना लेते हैं। तो देखिए जैसे जैसे यहाँ पर देखिए बीच की दूरी है वो आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी, देखिए इस तरह। अब जैसे जैसे हम तरंग के आगे जा रही है तो इसकी देखिए इस तरह से तरंग दैर्ध्य है वो कम होती जा रही है, यानी कि फ्रीक्वेंसी बढ़ती जा रही है। जैसे जैसे हम इधर से इधर के लिए जा रहे हैं तो क्या हो रहा है, इसमें फ्रीक्वेंसी है वो बढ़ती चली जा रही है। फ्रीक्वेंसी जैसे जैसे बढ़ेगी समझ लीजिए प्रतिभेदन क्षमता इसकी बढ़ती चली जाती है, मतलब इसके अंदर ऊर्जा है वो आपको देखने को मिलेगी ज्यादा होती है। अब ऊर्जा जब ज्यादा होगी तब आपको देखने को मिलेगा प्रतिभेदन क्षमता भी, प्रतिभेदन क्षमता है इसकी बढ़ जाएगी। और जैसे जैसे जितनी अधिक फ्रीक्वेंसी वाली तरंग है वो आपके अंदर से गुजरेगी, आपकी जेनेटिक में परिवर्तन कर देगी, आपके अंदर अनुवांशिक बीमारियां हैं वो आने लगेंगी, वो चीज आपको देखने को मिलेगी। जैसे जैसे हम इधर जा रहे हैं तो आपको देखने को मिलेगा तरंग दैर्ध्य है वो कम होती चली जा रही है, तरंग दैर्ध्य क्या है वो कम होती चली जा रही है। एक बार हम लोग देखते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के बारे में देख लेते हैं, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि सूरज में कौन कौन सी किरणें हैं जो हमारे पास आती हैं, किन किरणों का कौन सा कार्य होता है। ओके, वो चीज आपको देखने को मिलेगी। एक्चुअली क्या हो गया है पता नहीं इसको, एक सेकेंड आ गया। ओके, तो देखिए आपको यहाँ पर बताते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के बारे में एक बार बताते हैं। तो देखिए कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। सबसे पहले जो आपको देखने को मिलेगी उसे बोलते हैं यहाँ पर कॉस्मिक, क्या बोलते हैं उसको, कॉस्मिक रेस बोलते हैं। ओके, कॉस्मिक रेस बोलते हैं जिसको। ओके, फिर कॉस्मिक रेस से जिसकी फ्रीक्वेंसी कम होती है वो फिर उसके बाद आती है gamma rays. Okay, gamma rays आपको देखने को मिलेगी। ओके, गामा रेस के बाद आपको जो देखने को मिलेगी जिससे फ्रीक्वेंसी उसकी थोड़ी कम होती है वो होती है एक्स रेस, यानी कि एक्स रेस है वो इनकी अपेक्षा में क्या होगी, कम घातक होगी इनकी अपेक्षा में अगर हम बात करें। एक्स रेस के बाद आपको देखने को मिलेगा UV rays. Okay, X rays के बाद में आपको देखने को मिलेगा UV rays. Okay, UV rays के बाद में आपको देखने को मिलेगा विजिबल रेस। ओके, क्या देखने को मिलेगा, विजिबल रेस। ओके, अब देखिए विजिबल रेस के बाद में आपको देखने को मिलेगा इंफ्रारेड रेस आपको देखने को मिलेगा।
फिर इसके बाद में आपको देखने को मिलेगा माइक्रोवेव। ओके, इसके बाद आता है रेडियो वेव। देखिए रेडियो वेव यहाँ पर जगह नहीं है, हम यहाँ पर लिख देते हैं। ओके, रेडियो वेव आपको देखने को मिलेगा। देखिए जैसे जैसे हम इधर से इधर के लिए जा रहे हैं तो क्या हो रहा है, इनके बीच में जैसे जैसे हम इधर से इधर के लिए जा रहे हैं, ऐसे हम लोग जा रहे हैं, तब आपको देखने को मिलेगा इनके बीच में आपको देखने को मिलेगा जो तरंग दैर्ध्य है, तरंग दैर्ध्य बढ़ती चली जाती है। ओके, और जो फ्रीक्वेंसी है वो कम होती चली जाती है। यानी कि कॉस्मिक रेस है इसकी फ्रीक्वेंसी है वो सबसे ज्यादा होती है, और इधर रेडियो वेव है, इनमें रेडियो वेव की जो प्रतिभेदन क्षमता है वो सबसे कम होती है इनमें। यानी कि रेडियो वेव हमारे अंदर से जाएगी, हमको कुछ नहीं होगा, हमारे जेनेटिक जो मटेरियल है उसमें कोई भी चेंजेस नहीं आएंगे, हमें हानिकारक नहीं होती है। इसीलिए हम संचार के लिए रेडियो वेव का उपयोग करते हैं और साथ में हम लोग माइक्रोवेव का भी उपयोग करते हैं, क्योंकि ये कम हानिकारक होती हैं, ये हमें ज़्यादा डैमेज नहीं करती हैं। और आपको देखने को मिलेगा इंटरप्रेटर रेस होती है, ये भी ज़्यादा घातक नहीं होती हैं। लेकिन आप जैसे जैसे इधर के लिए जाएंगे तब एक कॉस्मिक रेस तक आप जाएंगे तो इसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा हो जाती है, सबसे ज़्यादा घातक होती है। और इसी के लिए जो विजिबल रेस है ना, यहाँ से डिवाइड हो जाता है। देखिए विजिबल रेस से इधर वाली जितनी भी जो है इन्हें हम बोलते हैं रेस, और इधर जो आपको देखने को मिल रही है इन्हें बोलते हैं हम वेव। देखिए इधर सबके नाम के आगे क्या लिखा हुआ है, रेस लिखा हुआ है, लेकिन इधर क्या लिखा हुआ है, इधर वेव लिखा हुआ है। तो देखिए विजिबल रेस से इधर की जितनी भी हैं इनको बोलते हैं शॉर्ट वेव रेडिएशन। इधर जो जितनी भी आपको देखने को मिल रही हैं इन्हें हम क्या बोलते हैं, short wave radiation, short wave radiation. Okay, short wave radiation, जिसको बोलते हैं हिंदी में लघु तरंग विकिरण, लघु तरंग विकिरण। ओके, अब जो विजिबल रेस से इधर के जितनी भी आपको वेव देखने को मिलेंगी इनके लिए जो नाम दिया गया है वो नाम दिया गया है लॉन्ग वेव रेडिएशन। क्या नाम दिया गया है, लॉन्ग वेव रेडिएशन। ओके, इसी को हिंदी में बोलते हैं दीर्घ तरंग विकिरण, दीर्घ तरंग विकिरण इनको बोलते हैं। ओके, क्या बोलते हैं, दीर्घ तरंग विकिरण। अब आप लोग सोच रहे होंगे इसको शॉर्ट वेव रेडिएशन क्यों बोलते हैं, इसको लॉन्ग वेव रेडिएशन क्यों बोलते हैं। तो देखिए शॉर्ट वेव रेडिएशन इसको बोलते हैं क्यों, इसलिए बोलते हैं क्योंकि इनकी वेव लेंथ है वो क्या होती है, बहुत शॉर्ट होती है। आप देखिए इनके इधर की जो आप जो भी हैं, ओके, वो देखिए मैं ऊपर बना देता हूँ, तो देखिए ऐसे बहुत ज्यादा पास में होंगी। एक्चुअली हमारा कंप्यूटर थोड़ा सा हैंग कर रहा है, ओके, तो इस तरह से बहुत ज्यादा इस तरह से पास में होंगी। जैसे जैसे आप इधर जाएंगे तो ऐसे वेव लेंथ क्या है वो थोड़ी सी ज्यादा होने लगती है। अब देखिए अगर ये चल जाए तो बहुत अच्छी बात है, आप लोगों को दिख जाएगा। ओके, अभी देखिए चल ही नहीं रहा है, कुछ हो गया है इसमें, लगता है कल ही हमें आपको पढ़ाना पड़ेगा दोबारा से अच्छे से, क्योंकि जो ये कंप्यूटर है अभी काम नहीं कर रहे हैं, इसके दिन आ गए हैं। देखिए इतनी देर में आया। तो देखिए यहाँ पर वेव लेंथ क्या है, बहुत शॉर्ट है, बहुत कम है, शॉर्ट है, तो इसीलिए इसको बोले शॉर्ट वेव रेडिएशन। लेकिन जैसे देखिए विजुअल रेज से हम हल्के हल्के ऐसे दूर जाएंगे, इनके बीच में वेव लेंथ है, मतलब तरंग दैर्ध्य इनकी क्या है, बढ़ती चली जा रही है, इसीलिए इसको क्या बोल रहे हैं, लॉन्ग वेव रेडिएशन बोल रहे हैं, क्योंकि इनके बीच में क्या है भाई, इनकी तरंग दैर्ध्य ज्यादा हो गई है, इसीलिए इनको बोल रहे हैं लॉन्ग वेव रेडिएशन। इधर तरंग दैर्ध्य क्या है, बहुत कम है, बहुत कम है, इसीलिए हम इनको क्या बोलते हैं, शॉर्ट वेव रेडिएशन। और सूरज से जो हमें ऊष्मा प्राप्त होती है वो इसी रूप में प्राप्त होती है, शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में, शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में। और ध्यान रखिएगा, कभी भी जब मैटर एनर्जी में कन्वर्ट होता है, जब भी मैटर को, कोई भी मैटर होगा, जब मैटर को आप एनर्जी में कन्वर्ट करेंगे तो जो भी ऊष्मा निकलेगी वो रेडिएशन के रूप में ही निकलती है। ओके, लेकिन आप जब देखेंगे जब किसी सतह को, किसी चीज को जब ऊष्मा मिल जाती है और पुनः वो उसको मुक्त करता है तो वो हमेशा लॉन्ग वेव रेडिएशन में ही निकलेगी। क्योंकि इसी तरह से आप लोग देखेंगे जैसे कि सूरज के अंदर ऊष्मा कहाँ से आई, मैटर एनर्जी में कन्वर्ट हुआ। मैटर क्या है वहां पर, हीलियम नहीं हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन क्या एक मैटर है, वो मैटर किसमें कन्वर्ट हुआ, एनर्जी में। जब मैटर एनर्जी में कन्वर्ट होता है तो ऊष्मा जब भी निकलेगी किस रूप में निकलेगी, शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में निकलेगी। और वही ऊष्मा जब पृथ्वी को मिल जाती है और पृथ्वी उसको अवशोषित कर लेती है, और अवशोषित करने के बाद रात के समय जब उसको छोड़ती है अपने अंदर से, तब छोड़ेगी, तब किस रूप में छोड़ेगी, तब वो छोड़ेगी लॉन्ग वेव रेडिएशन के रूप में। इसी को बोलते हैं दीर्घ तरंग विकिरण, जिस कारण पृथ्वी की सतह का तापमान कम होने लगता है। ओके, ये चीज आपको देखने को मिली। कल आपको फिर से बहुत अच्छा समझाएंगे, क्योंकि अभी एक बोर्ड है हमारा ठीक से काम नहीं कर रहा है, बहुत ज्यादा हैंग कर रहा है। ओके, अगर हैंग नहीं करता तो आपको बहुत अच्छे से अभी यहाँ पर क्लियर कर देते। कल हम लोग बहुत अच्छे से आपको समझाएंगे किस तरह से मैटर है वो कन्वर्ट होता है, पृथ्वी को कैसे मिलता है, पृथ्वी कैसे सारी एनर्जी रिलीज करती है, ऊष्मा बजट क्या होता है, ऊष्मा बजट में किस प्रकार से पृथ्वी किस किस मात्रा में किस माध्यम से ऊष्मा को उत्सर्जित करती है, ये सारी चीजों को हम देखेंगे। ओके, तो आज का लेक्चर है यहाँ पर ही फिनिश किया जाता है। ओके, अच्छे से आप लोग पढ़िए, आपको इसी तरह से सारी चीजें बहुत अच्छे से पढ़ाई जाएंगी, एकदम कोई भी डाउट नहीं रहेगा। आपको जो बुक में देखने को मिलेगा उससे आपको 50% ज्यादा ही मिलेगा, कम नहीं मिलने वाला यहाँ पर। ओके, ये चीज आपको देखने को मिलेगी। तो चलिए आज का लेक्चर यहाँ पर ही समाप्त करते हैं। ओके।